नमस्ते। इस Nextflow और nf-core समुदाय द्वारा आयोजित ऑनलाइन प्रशिक्षण में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हिंदी में हमसे जुड़ने के लिए आपका धन्यवाद। मार्च 2023 का प्रशिक्षण पाँच विभिन्न भाषाओं में आयोजित किया गया है, हिंदी, अंग्रेजी, पुर्तगाली, स्पेनिश और फ्रांसीसी। कुछ मेरे बारे में, मेरा नाम अभिनव शर्मा है। आ, आप सोशल मीडिया चैनल्स पर मुझे इस हैंडल का यूज़ करके कांटेक्ट कर सकते हैं। मूल रूप से मैं नई दिल्ली, भारत का नागरिक हूँ। Nextflow के साथ मेरा चार साल का अनुभव है, जिनमें से दो साल मैंने सिकेरा लैब्स के साथ काम करा है। सिकेरा लैब्स इस Nextflow ओपन सोर्स प्रोजेक्ट की एक लीडिंग कंट्रीब्यूटर है और Nextflow प्रोजेक्ट जिन्होंने स्टार्ट करा था वो इस सिकेरा लैब्स के लीडर हैं। nf-core के साथ मेरा दो साल का अनुभव है एज अ वॉलंटियर। फिलहाल मैं पीएचडी स्टूडेंट हूँ स्टेलनबॉश यूनिवर्सिटी में, साउथ अफ्रीका में। आ, इसके साथ मैं bioinformatics कंसल्टेंसी भी प्रोवाइड करता हूँ बायोशार्प डॉट नेट के माध्यम से। आ, हमारा एक यूट्यूब चैनल है जिसमें हमारा गोल है कि हम इस कटिंग एज नॉलेज को लोगों की कंफर्ट लैंग्वेज में ट्रांसलेट करके उन्हें आ, अपने करियर में आगे बढ़ने में मदद करें। तो अगर आप इसमें हिंदी bioinformatics ट्यूटोरियल्स में इंटरेस्टेड हैं तो आप प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आ, कुछ इस ऑनलाइन प्रशिक्षण के बारे में, आ, यह प्रशिक्षण उन लोगों के लिए आयोजित किया गया है जो Nextflow प्रोग्रामिंग सीखना चाहते हैं या फिर nf-core pipelines और बेस्ट प्रैक्टिसेस के बारे में जानना चाहते हैं। आ, इस प्रशिक्षण के दौरान हम लिनक्स कमांड लाइन टूल्स का इस्तेमाल करेंगे, इसलिए हमारी अपेक्षा ये है कि आप इन कमांड्स की पहले से थोड़ी बहुत जानकारी रखते होंगे। आ, हम मूल रूप से bioinformatics डोमेन के एग्जाम्पल्स का इस्तेमाल करेंगे, लेकिन Nextflow लैंग्वेज और nf-core बेस्ट प्रैक्टिसेस आप किसी भी डोमेन में इस्तेमाल कर सकते हैं। आ, कुछ इन सेशंस के बारे में, हर एक सेशन की ड्यूरेशन लगभग दो या ढाई घंटे होगी। तो आप इन सेशंस को पॉज करके अगर आपको एक्सरसाइज करना चाहें या Nextflow एक्सरसाइज या फिर किसी सेशन का कोई स्पेसिफिक सेक्शन आप फिर से देखना चाहें तो आप देख सकते हैं। आ, पहले सेशन में हम welcome और introduction to Nextflow, getting started with Nextflow और hands on RNA-seq pipeline, toy RNA-seq pipeline की प्रैक्टिस करेंगे। उसके बाद सेशन टू में हम nf-core को इंट्रोड्यूस करते हैं, जो इस कम्युनिटी के बारे में बात करेंगे। इस कम्युनिटी में के को आप एज ए यूज़र कैसे इंटरेक्ट कर सकते हैं और इस कम्युनिटी में आप एज ए डेवलपर कंट्रीब्यूट कैसे कर सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे। और इसके साथ हम nf-core के दो प्रोजेक्ट्स को डिस्कस करेंगे, मॉड्यूल्स और सब workflows को।
अगले सेशन में, तीसरे सेशन में हम डिपेंडेंसीज और कंटेनर्स के बारे में बात करेंगे डेप्थ में। उसके बाद चैनल्स, प्रोसेस ऑपरेटर और ग्रूविक, और उसके बाद मॉडुलराइजेशन के बारे में बात करेंगे। इन सब चीज़ों को हम पहले इंट्रोड्यूस करेंगे सेशन वन एंड टू में, लेकिन जब हम तीसरे सेशन में इन टॉपिक से दोबारा आएँगे तब हम इन्हें ऑन डेप्थ में देखेंगे। चौथे सेशन में हम बात करेंगे pipeline की एग्जीक्यूशन, ट्रबल शूटिंग और कोलैबोरेशन को लेके। तो इसमें हम कवर करेंगे configuration, deployment scenario, caching, troubleshooting और उसके बाद हम बात करेंगे टावर, Nextflow टावर की, जिसको लेके आप अपनी टीम के साथ कोलैबोरेट कर सकते हैं। जो हम ट्रेनिंग मटेरियल यूज़ करेंगे इस प्रशिक्षण में वो training dot Nextflow dot I O पर हमेशा अवेलेबल है, आप कभी भी उसे एक्सेस कर सकते हैं। अगर आप हमारे साथ कोडिंग प्रैक्टिस करना चाहते हैं, मैं रिकमेंड करता हूं, तो आप गिटहब की ज़रूर, आपको गिटहब अकाउंट की ज़रूरत पड़ेगी ताकि आप उसको यूज़ करके गिटपॉड पर साइन इन कर सकें। तो गिटपॉड एक हम एक ऑनलाइन कंप्यूटर है, टेम्परेरी कंप्यूटर है, जो जिस जिसको यूज़ करके आप हमारे साथ ट्रेनिंग कंप्लीट कर सकते हैं। इसमें सब कुछ अवेलेबल है जो आपको ज़रूरत पड़ेगी। इन सारे रिकॉर्डिंग्स को हम nf-core के यूट्यूब चैनल पर अपलोड करेंगे और आप जब भी इन्हें रेफरेंस करना चाहें आप वापस आके इन्हें देख सकते हैं। इसके साथ अगर आपके पास इस इवेंट के दौरान कोई क्वेश्चंस हैं तो आप इन स्लैक चैनल्स पर अपने सवाल भेज सकते हैं। हर लैंग्वेज के लिए हमने एक सेपरेट स्लैक चैनल बनाया है। तो हिंदी के लिए स्लैक चैनल है हमारा मार्च 23 ट्रेनिंग हिंदी। लेकिन अगर आप इंग्लिश में कंफर्टेबल हैं टेक्निकल कम्युनिकेशन को लेके तो बिल्कुल आप हमसे इंग्लिश में भी कांटेक्ट कर सकते हैं और हमारे जो वॉलंटियर्स हैं वो आपकी पूरी वो पूरी कोशिश करेंगे आपके सवालों का जवाब देने के लिए। इसके साथ आइए शुरुआत करते हैं Nextflow के इंट्रोडक्शन के साथ। इस मॉड्यूल में हम ये डिस्कस करेंगे कि आप Nextflow और nf-core की pipelines को यूज़ करके रिप्रोड्यूसिबल analysis कैसे कर सकते हैं। तो रिप्रोड्यूसिबल analysis की कुछ कोर फाउंडेशंस हैं, जैसे ओपन साइंस। ओपन साइंस का मतलब क्या है कि अगर आप कोई नॉवल रिसर्च करते हैं या आप किसी दूसरे किसी एक पब्लिश्ड रिसर्च को रिप्रोड्यूस करना चाहते हैं अपने डेटा के साथ, अगर आपको इसका आइडिया नहीं है कि कि उस पब्लिकेशन में कौन से टूल्स यूज़ हुए हैं या फिर कौन सी लैंग्वेज यूज़ हुई है, कुछ भी अगर एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन या कंटेक्चुअल इन्फॉर्मेशन उस पब्लिकेशन में नहीं है तो वो ट्रांसपेरेंट पब्लिकेशन नहीं है, ट्रांसपेरेंट मेथडोलॉजी नहीं है। इसका मतलब ये है कि आपको वो रिजल्ट्स अपने डेटा के साथ अपने एनवायरनमेंट में रिप्रोड्यूस करने के लिए खुद बहुत कोशिश करनी पड़ेगी या फिर उन ऑथर से कांटेक्ट करना पड़ेगा। लेकिन ओपन साइंस एक फंडामेंटल प्रिंसिपल है जिसके अंतर्गत आपको आ, ये कोशिश करनी चाहिए कि आप जो भी कुछ पब्लिश करें वो दूसरों से वो दूसरे आ, दूसरे रिसर्च ग्रुप्स या फिर साइंटिस्ट उसे रिप्रोड्यूस कर सकें। ओपन सोर्स इसका मतलब ये है कि आप जो भी टूल्स यूज़ करते हैं साइंस में आ, वो टूल्स इंस्पेक्शन के लिए अवेलेबल होने चाहिए। फॉर एग्जांपल जैसे Nextflow है या फिर nf-core की pipelines हैं। अगर आप ये देखना चाहते हैं कि Nextflow काम कैसे करता है और Nextflow एक तरह से बिहेव क्यों कर रहा है, अगर आप उसका बिहेवियर भी स्टडी करना चाहते हैं तो आप कभी भी Nextflow या nf-core के गिटहब ऑर्गेनाइजेशंस पे जाके उनके सोर्स कोड को इंस्पेक्ट कर सकते हैं। आ, ये एक क्रिटिकल फाउंडेशन है रिप्रोड्यूसिबल सॉफ्टवेयर के लिए, रिप्रोड्यूसिबल analysis के लिए, आ, क्योंकि अगर हमें ये आइडिया नहीं है कि सॉफ्टवेयर टूल करता क्या है या फिर कौन सा टूल यूज़ हुआ है तो हम उसे अपने प्रेमिस पे रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते। इसके साथ एक और फाउंडेशन है reproducibility की, वो है ओपन कम्युनिटी। इसका मतलब ये है कि हर आ, हर एक लैब या फिर हर एक रिसर्च ग्रुप अगर सेम प्रॉब्लम को आ, अपने कस्टम तरीके से सॉल्व करना चाहे, ये ये बुरी बात नहीं है, एक अच्छी बात है, लेकिन इसमें बहुत डुप्लीकेशन ऑफ एफर्ट्स हैं। हो सकता है कि वो सारे सेम टूल्स यूज़ कर रहे हों और अगर वो अपने एफर्ट्स को कंबाइन करके एक या दो pipelines पे काम करें और उनमें ऑप्शंस ऐड करें, जो भी ऑप्शंस वो यूज़ करना चाहते हैं, तो रादर देन कि वो इंडिविजुअल अप्रोच ले रहे हैं, अब वो अगर अपने एफर्ट्स को मर्ज करते हैं तो वो कम्युनिटी की अप्रोच लेते हैं। और Nextflow और nf-core की कम्युनिटी जो है ये बहुत ओपन है, आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपको कुछ डिस्कशन करनी है या डिज़ाइन डिसीजन के बारे में जानना है तो आपके पास पाइपलाइन के ऑथर्स अवेलेबल हैं। आप अगर आ, किसी चीज़ में कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं, जैसे टूलिंग हो गई, इसके बारे में हम और बात करेंगे आगे, आ, तो आप बिल्कुल कभी भी इन कम्युनिटीज़ को ज्वाइन करके अपना कंट्रीब्यूशन ऐड कर सकते हैं। इसके साथ आ, हम बात करते हैं अब जीनोमिक workflows की, क्योंकि ये वो कॉन्टेक्स्ट है जिसके अंतर्गत हम reproducibility और data-analysis को डिस्कस करेंगे। लेकिन जो भी हम बात करेंगे Nextflow को लेके, वो आप किसी भी डोमेन में अप्लाई कर सकते हैं, तो वो चीज़ें डोमेन इंडिपेंडेंट हैं। लेकिन जब हम बात करते हैं जीनोमिक workflows की, तो पहली चीज़ जो जहन में आती है वो है कि जीनोमिक workflows और जीनोमिक data-analysis वो बहुत ज़्यादा डेटा जनरेट करते हैं। तो अगर आप, जैसे मैं ट्यूबरक्लोसिस के साथ काम करता हूँ, ट्यूबरक्लोसिस जीनोमिक्स, तो उसमें जो इनपुट फाइल्स होती है वो ज़्यादा वो दो जी बी तक जा सकती है हमारी अभी। आ, लेकिन हो सकता है जिस ऑर्गेनिज्म के साथ आप काम करते हैं उनका इनपुट फाइल्स या फास्टक्यू फाइल्स टेक्निकली वो और भी ज़्यादा स्पेस लेती हों। जब आप उन्हें एनालाइज करेंगे डिफरेंट टेक्निक्स यूज़ करके तो हो सकता है वो टेराबाइट्स ऑफ डेटा जनरेट करें। तो जीनोमिक्स फील्ड जो है वो डेटा इंटेंसिव फील्ड है और इसलिए जो भी pipelines हम यूज़ करते हैं या जो भी बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं वो data-analysis ओरिएंटेड हैं। इसके साथ जो जीनोमिक workflows हैं उनका एक स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक है कि वो बहुत सारी लैंग्वेजेस को यूज़ करते हैं। कुछ सॉफ्टवेयर पाइथन में लिखे हैं, कुछ सॉफ्टवेयर are में लिखे हैं, कुछ मैटलैब में और कुछ पर्ल या फिर एक सिंपल बैश शेल स्क्रिप्ट में लिखे हैं। आ, इन सारी लैंग्वेजेस का यूज़ एक सिंगल जीनोमिक Nextflow के अं, अंदर होता है। तो आप देख सकते हैं कि बहुत सारा डेटा जनरेट हो रहा है और हम बहुत सारे तरह से बहुत तरीके के टूल्स यूज़ कर रहे हैं। इसके साथ आ, हमारे पास सिचुएशन ये है कि अगर आप अपनी pipeline में एक तरह से इनपुट डेटा लेते हैं तो उस डेटा के कैरेक्टरिस्टिक्स को जज करते हुए आप हो सकता है कि पाइथन की स्क्रिप्ट यूज़ करना चाहें या फिर आर की स्क्रिप्ट यूज़ करना चाहें या फिर मैटलैब की, पर्ल, जावा, कुछ भी लैंग्वेज जो है, जो भी आपने टूल बनाया है या फिर टूल को यूज़ करना चाहते हैं, आपकी pipeline को उसे अकोमोडेट करना है। तो अगर हमें जीनोमिक workflows को रिप्रोड्यूसिबल बनाना है तो हमें इन सारी चीज़ों को एड्रेस करना चाहिए। इसके साथ मैं आपको कुछ पब्लिकेशंस प्रेजेंट करना चाहूँगा। तो ये एक अर्ली पब्लिकेशन है नेक्स्ट, जिसने Nextflow का यूज़ करा और ये एक Nextflow का डोमेन डायरेक्टेड एसिक्लिक ग्राफ है, डैग ग्राफ कहते हैं हम इसे। इसका मतलब ये है कि आपकी जो pipeline है उसमें, जैसे इस pipeline में हमने आ, ये pipeline जीनोम एनोटेशन के लिए है पैरासाइट की, और इसमें हमने 70 टास्क लिए। इसका मतलब ये है कि 70 आ, आ, एक तरह से 70 स्टेशंस हैं जिसमें हमने 55 कस्टम स्क्रिप्ट्स यूज़ करी हैं और 39 सॉफ्टवेयर टूल्स यूज़ करे हैं। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये है कि जो सॉफ्टवेयर टूल्स हैं, हो सकता है कि जैसे ट्रिमिंग का सॉफ्टवेयर टूल हो गया, एनोटेशन का सॉफ्टवेयर टूल हो गया, आ, और या फिर स्टैटिस्टिक्स कंप्यूटेशन का का सॉफ्टवेयर टूल हो गया। आप उनके इनपुट और आउटपुट को कस्टमाइज़ कर रहे हैं यूजिंग योर कस्टम स्क्रिप्ट्स। तो और हर इन सब के कॉम्बिनेशन के साथ आप एक सिंगल टास्क जनरेट करते हैं। इसका मतलब कि आप आपके पास बहुत सारे वेरिएबल्स हैं एक जीनोमिक वर्कफ्लो में जिसे आपने जिसे आपको बैलेंस करना है और इस हिसाब से आपको पब्लिश करना है ताकि वो अलग दूसरे लोग, दूसरे रिसर्च ग्रुप्स जो हैं उसे रिप्रोड्यूस कर पाएँ। इसके साथ मैं आपको एक और पेपर पेपर प्रेजेंट करना चाहता हूँ। ये पेपर नेचर बायोटेक्नोलॉजी में पब्लिश हुआ है और ये Nextflow enables reproducible workflow computational workflows का पेपर है। इसमें इस पेपर का कोर फोकस क्या है कि कि अगर आपके पास बाकी सारी चीज़ें आपने मैनेज कर ली हैं, जैसे डिपेंडेंसीज हो गई सॉफ्टवेयर की, कौन से टूल्स यूज़ करने हैं, कस्टम स्क्रिप्ट्स हो गई और आपने डेटा मैनेजमेंट कर लिया, उसके बाद भी कुछ चीज़ें, कुछ फैक्टर्स हैं जो reproducibility को नेगेटिवली इम्पैक्ट करते हैं। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं स्क्रीन में फिगर सी, ये जो वेन डायग्राम है, यहाँ पे अगर आप देखें सेम pipeline को हमने दो जगह पे रन करा, अमेज़न लिनक्स पे जो कि ए डब्ल्यू एस सर्विसेज पे ई सी टू इंस्टेंस का अमेज़न लिनक्स है, और दूसरा है मैक ओ एस एक्स जो भी जो एक तरह से यूनिक्स फैमिली से बिलोंग करता है। तो ये ऐसा नहीं है कि इनका, इन दोनों ऑपरेटिंग सिस्टम का बहुत बड़ा डिफरेंस है, ये बहुत क्लोजली रिलेटेड ऑपरेटिंग सिस्टम है, लेकिन जब हम ये pipeline इन सिस्टम से रन करते हैं तो रिजल्ट्स डिफरेंट आते हैं। अब आ, इसका इम्पैक्ट, डायरेक्ट इम्पैक्ट है reproducibility में, और दूसरा इम्पैक्ट है कि अगर आप ये pipelines क्लिनिकल ट्रायल्स में यूज़ करते हैं या फिर सेंसिटिव कॉन्टेक्स्ट में यूज़ करते हैं तो आपका आ, आपका analysis या आपकी जो आपके जो रिजल्ट्स आते हैं, हो सकता है कि वो एक डायरेक्शन में हो या दूसरी डायरेक्शन में हो, डिपेंडिंग ऑन आपने कहाँ पे pipeline को रन करा है। तो Nextflow वर्कफ्लो मैनेजर है, लेकिन Nextflow heavy use enable heavy use करता है और टेक्निकली इनेबल करता है कि आप डॉकर को यूज़ कर सकें, और डॉकर या फिर कोई भी कंटेनर सिस्टम। तो अगर आप अपनी pipeline को एक तरह से कंटेनराइज करते हैं, डॉकर एक पॉपुलर एग्जांपल है कंटेनर सिस्टम्स का, और Nextflow के थ्रू उन कंटेनर्स को रन करते हैं तो आपके पास हंड्रेड परसेंट reproducibility है। तो Nextflow, this is how Nextflow can enable reproducible computational workflows. Uh, अब मैं एक और एग्जांपल लेता हूँ। एक ये कॉमन नॉट एक ये रीसेंट स्टडी है अबाउट reproducibility इन bioinformatics. इस स्टडी में ऑथर्स ने क्या करा कि जितने bioinformatics analysis होते हैं उनका एक तरह से सिस्टमैटिक रिव्यू करा और देखा कि मेथड सेक्शन जो है एक पब्लिकेशन का, अगर आप हंड्रेड परसेंट खाली उसी को रेफर करें तो क्या वो सफिशिएंट है रिजल्ट्स को रिप्रोड्यूस करने के लिए। तो ऑथर की फाइंडिंग है कि हंड्रेड परसेंट सफिशिएंट नहीं है वो वो एक गुड स्टार्ट है एक तरह से, लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो उसमें मेंशन नहीं होती, क्योंकि जो पेपर का स्ट्रक्चर है वो इतना बड़ा नहीं है और वर्ड वर्ड लिमिट होती है, तो बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो एक तरह से लेफ्ट आउट हो जाती हैं। अगर आप कंसिडर करें मेथडोलॉजी को रिप्रोड्यूस करने के लिए आपको लैंग्वेज का आइडिया होना चाहिए कि कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज यूज़ हुई है उस मेथडोलॉजी में, या फिर कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम है, कौन सा उस उस सिस्टम का वर्जन है, कौन से फाइल फॉर्मेट्स यूज़ हुए हैं, आ, और उसका अवेलेबिलिटी है कि नहीं, या फिर आपको ऑथर्स को कांटेक्ट करना है, या फिर वो डेटा पब्लिकली अवेलेबल है, और उस pipelines को ले में क्या पैरामीटर्स यूज़ हुए थे और रेफरेंस डेटा सेट्स क्या यूज़ हुए थे। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि एक तरह से कंटेक्सचुअल हैं और ये एक्सप्लिसिटली मेंशन नहीं होती हैं पब्लिकेशंस में। सो अगेन ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है जो नेगेटिवली इम्पैक्ट करता है reproducibility को। आ, तो जो Nextflow सॉफ्टवेयर है, जो वर्कफ्लो मैनेजर है Nextflow, इसका गोल ये है कि आपको ये सारी चीज़ें मैनेज करने में हेल्प करे और Nextflow इनेबल्स रिप्रोड्यूसिबल रिसर्च। अब ये Nextflow कैसे अचीव करता है, हम इसके बारे में बात करेंगे। तो Nextflow एक लैंग्वेज है और इस लैंग्वेज के कुछ कंपोनेंट्स हैं, जैसे हिंदी लैंग्वेज है तो या इंग्लिश लैंग्वेज है, वैसे ही Nextflow एक लैंग्वेज है, लेकिन ये एक स्पेशल लैंग्वेज है क्योंकि ये एक डोमेन के ऊपर बेस्ड है, तो एक डोमेन के के ओरिएंटेड है। तो इसका मतलब ये है कि जो इसकी वोकेबलरी है, इस लैंग्वेज की जो बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं वो उस डोमेन के लिए डिज़ाइन करे गए हैं। टेक्निकली Nextflow एक डोमेन स्पेसिफिक लैंग्वेज है। uh, आइए देखते हैं कि क्या बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं हमारे पास। पहला बिल्डिंग ब्लॉक है प्रोसेसेस, जो कि एक तरह से आप आ, आप यूनिट ऑफ वर्क डिस्क्राइब करेंगे इस प्रोसेस के थ्रू। जैसे आपको एक पाइथन स्क्रिप्ट यूज़ करनी है तो आपको Nextflow लैंग्वेज को यूज़ करके अपने वर्कफ्लो में इस पाइथन स्क्रिप्ट को इंटीग्रेट करना है। या फिर कोई थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर हो गया, जैसे कह सकते हैं आप ट्रिमोमैटिक एक्सेट्रा एक्सेट्रा, तो आप उन सॉफ्टवेयर्स को सारे Nextflow वर्कफ्लो लैंग्वेज में एज अ प्रोसेस इंटीग्रेट कर सकते हैं। अब जो सेकंड बिल्डिंग ब्लॉक है वो है चैनल्स का। अब क्योंकि आप एक प्रोसेस को दूसरे प्रोसेस से इंटीग्रेट करना चाहते हैं ताकि प्रोसेस ए का आउटपुट जो है वो प्रोसेस बी का इनपुट बने, तो इस चीज़ में आपकी मदद करता है चैनल्स। तो जैसे आप यहाँ देख सकते हैं, तो ये green process, another process, another process और जो वाइट एरोज हैं ये चैनल्स हैं। जब आप इस पूरे लॉजिक को इनकैप्सुलेट करते हैं उसे हम कहते हैं एक वर्कफ्लो। तो ये Nextflow के बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं। हम और इनके बारे में और गहराई में बात करेंगे अगले सेशंस में, लेकिन अभी के लिए this is just an introduction.
आ, अब हम ये कोड में कैसे दिखता है, मतलब ये Nextflow लैंग्वेज एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, ये जब आप टाइप करते हैं अपने एडिटर्स वगैरह में तो कैसे दिखेगा। तो प्रोसेस यहाँ पे जैसे हमने अभी देखा कि प्रोसेस बिल्डिंग ब्लॉक है, तो जब प्रोसेस की डेफिनेशन आप प्रोसेस को ऐसे डिफाइन कर सकते हैं। आ, इस प्रोसेस में फास्ट क्यूसी नाम का सॉफ्टवेयर यूज हुआ है। फास्ट क्यूसी एक सॉफ्टवेयर है जो हम फास्ट क्यू फाइल्स की क्वालिटी चेक करने में यूज़ करते हैं। और इस, इस प्रोसेस की डेफिनेशन में इनपुट, आउटपुट और स्क्रिप्ट को मेंशन करा है हमने। तो आ, हम इसके बारे में और बात करेंगे अगले सेशंस में, लेकिन अभी के लिए हम बात कर सकते हैं वर्कफ्लो की। तो अब आप ये वर्कफ्लो देख रहे हैं यहाँ पे, जिसमें हमने एक चैनल से हमने डेटा को इनपुट कराया और हमने एक प्रोसेस की तरफ भेज दिया। तो हमने एक सिंगल स्क्रिप्ट में जो भी आप अभी स्क्रीन पे देख रहे हैं उसमें हम, हमने लगभग सारे बिल्डिंग ब्लॉक्स कवर कर लिए हैं। अ, तो Nextflow कंसेप्चुअली बहुत सिंपल लैंग्वेज है, अ, और इसका जो डोमेन है, Nextflow का डोमेन bioinformatics नहीं है, Nextflow का डोमेन है पैरेललिज्म, इम्प्लिसिट पैरेललिज्म। तो अगर आप अपने सॉफ्टवेयर टूल्स को या फिर कस्टम स्क्रिप्ट्स को Nextflow लैंग्वेज में लिखते हैं तो आप ऑटोमेटिकली Nextflow आपके प्रोसेसेस को, आपके टास्क को पैरेललाइज कर लेगा। ये है Nextflow का मेन डोमेन। इसे, इसे हम जनरली कहते हैं इम्प्लिसिट पैरेललिज्म। दिस मीन्स कि अगर आप वर्कफ्लो ब्लॉक के अंदर चैनल से कुछ इनपुट कराते हैं और अगर तीन बैम फाइल आती हैं ए बी सी, तो Nextflow ऑटोमेटिकली इस प्रोसेस की तीन कॉपीज बनाएगा, बैम टू फास्ट क्यू की तीन कॉपीज बनाएगा और फाइल ए डॉट बैम को वो यहाँ भेजेगा इस प्रोसेस के पहले इंस्टेंस में, फिर प्रोसेस के दूसरे इंस्टेंस में, प्रोसेस के तीसरे इंस्टेंस में, और एंड में आपको वो सारे रिजल्ट्स कंबाइन करके दे देगा। इसका फ़ायदा क्या है? इसका फ़ायदा ये है कि अगर आपके पास एक सीपीयू है तो आप पैरालाइज नहीं कर सकते, आपको सीक्वेंशियली ही चलना होगा कि आपका प्रोसेस ए कंप्लीट होगा पहले, फिर प्रोसेस टू और प्रोसेस बी और प्रोसेस सी। लेकिन अगर आपके पास तीन सीपीयूज हैं और हर एक प्रोसेस को एक सीपीयू की ज़रूरत है, तो Nextflow सीक्वेंशियली एग्जीक्यूशन ना करके आपको ये तीनों प्रोसेस पैरेलल एग्जीक्यूट करके दे देगा। इसका मतलब आप जो चीज़ मानते हैं कि अगर आ, एक प्रोसेस 10 मिनट ले रहा था एक सीपीयू पे, तो अगर आप सीक्वेंशियली एनालाइज करो तो 10 मिनट, 10 मिनट, 10 मिनट, 30 मिनट लगेंगे, आधा घंटा लगेगा आपको इन तीनों फाइल्स को एनालाइज करने में। लेकिन अगर आप पैरेललिज्म यूज़ करते हैं, जो कि Nextflow आपको आउट ऑफ द बॉक्स देता है, फ्री देता है, आ, वो उसका उसके यूज़ करके आप इन तीनों फाइल्स को, इन तीनों प्रोसेसेस को सेम टाइम पे स्टार्ट कर सकते हैं। तो 30 मिनट की जगह आपके तीन फाइल्स का analysis दस मिनट में होगा। तो आपके पास रियल बेनिफिट्स हैं इम्प्लिसिट पैरेललिज्म को यूज़ करने के। आ, अब हम थोड़ा सा बात करते हैं Nextflow के कोर कॉन्सेप्ट की, जैसे ये इम्प्लिसिट पैरेललिज्म और रिज्यूमेबिलिटी। तो पैरेललाइजेशन हमने अभी जस्ट कवर करा है। तो बेसिकली आपको कुछ एक्स्ट्रा करने की ज़रूरत नहीं है अगर आप अपने सीपीयूज़ का हंड्रेड परसेंट यूज़ करना चाहते हैं। ये Nextflow की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो आपके सीपीयूज़ को कैसे यूज़ करेगा, लेकिन Nextflow एक, आपको एक तरह से गारंटी देता है कि आपके जो प्रोसेसेस हैं और जो pipelines और जो डेटा सेट है वो आपको Nextflow पैरेलल पैरेलल सीपीयू के को यूज़ करके एनालाइज करके देगा। इसके अलावा री एंट्रेंसी, ऐसा होता है आ, जैसे फॉर एग्जांपल आपने अपनी pipeline run run start करा, जब आपने स्टार्ट करा उसके आधे घंटे बाद या दस मिनट बाद आपने रियलाइज़ करा कि यार आ, मेरा एक पैरामीटर गलत है या दो पैरामीटर गलत हैं, आ, या हो सकता है कि pipeline एक स्टेप पे आके अपने आप टर्मिनेट हो गई क्योंकि करेक्ट पैरामीटर्स प्रोवाइड नहीं थे। तो Nextflow आपको अलाउ करता है कि आप Nextflow कमांड में एक माइनस रिज्यूम ऐड करें तो वो ऑटोमेटिकली आपको उसी स्टेप से कंटिन्यू करने की अपॉर्चुनिटी देगा। तो आप इसे एक तरह से ऐसे समझ सकते हैं कि ये आपके वर्कफ्लो में चेक पॉइंट का रोल प्ले करता है। और तीसरा एस्पेक्ट है रीयूजेबिलिटी। इसका मतलब ये है कि जब आप चेक पॉइंट से दोबारा स्टार्ट कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि आपका पहले का जो भी analysis हो चुका था वो हमने डिस्कार्ड कर दिया, उसे आप रीयूज़ कर सकते हैं। उसमें जो भी चीज़ें प्रोड्यूस हुई थी वो आपके एक इस न्यू एग्जीक्यूशन में यूज़ हो सकती हैं। तो पैरेललाइजेशन, री एंट्रेंसी एंड रीयूजेबिलिटी। इसके साथ Nextflow तीन एस्पेक्ट्स को कवर करता है जो कि जो कि है कोड, सॉफ्टवेयर और कंप्यूट। कोड का मतलब क्या है कि जब आपने Nextflow लैंग्वेज को यूज़ करके अपने डोमेन की एक pipeline बनाई, उसे आप अपने फे, फेवरेट कोड मैनेजमेंट टूल्स में रख सकते हैं। जैसे टेक्निकली इसे हम कहते हैं वर्जन कंट्रोल मैनेजमेंट टूल्स, जैसे हो गया गिट, और उसे आप अपनी रिपोजिटरी को होस्ट कर सकते हैं गिटहब पे, बिटबकेट, AWS, Azure, Gitea, इनमें से किसी पे भी आप अपने कोड कोड को होस्ट कर सकते हैं। इसके साथ Nextflow सॉफ्टवेयर को भी अकोमोडेट करता है, जैसे आपके पास कंटेनर सिस्टम्स हो गए, डॉकर, पॉडमैन, सिंगुलैरिटी, ये आपके तीन कंटेनर सिस्टम्स हैं। Nextflow और भी कंटेनर सिस्टम्स को सपोर्ट करता है। इसके साथ साथ कॉन्डा को सपोर्ट करता है, जो कि है आपका लैंग्वेज इंडिपेंडेंट पैकेज मैनेजर। तो Nextflow में नेटिव सपोर्ट है इन सारी चीज़ों को लेके। अगला टॉपिक है हमारा कंप्यूट को लेके। तो अगर आपने एक pipeline Nextflow में लिखी है तो आपको अगर आज अपने लैपटॉप पे रन करना चाहते हैं।
या फिर कल एक ए डब्ल्यू एस कंप्यूटर और ए डब्ल्यू एस बैच पे रन करना चाहते हैं, या फिर कुबरनेटिस पे रन करना चाहते हैं, या माइक्रोसॉफ्ट एजर बैच में रन करना चाहते हैं, तो आपको खाली कॉन्फ़िगरेशन चेंज करनी है, आपको अपनी pipeline का लॉजिक कुछ चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो Nextflow जो है आपको कोड, सॉफ्टवेयर और एग्जीक्यूटर और कंप्यूट की में को अकोमोडेट करने की एबिलिटी देता है। इसके साथ अब देखते हैं कि Nextflow reproducibility में कैसे हेल्प करता है। तो जैसे ये प्रोसेस है, इस प्रोसेस में एक इनपुट है यहाँ पे और एक इनपुट है सैल्मन इंडेक्स और ये स्क्रिप्ट है। तो आप ये देख रहे हैं कि ये जो इनपुट आया ट्रांसक्रिप्टोन हमने स्क्रिप्ट में यूज़ करा, जो भी आउटपुट आएगा जैसे सैल्मन इंडेक्स वो हम उसे हम इस प्रोसेस के आउटपुट में आउटपुट के साथ भेज देंगे। आ, अगर आप इस प्रोसेस को रन करना चाहते हैं कॉन्डा के एक स्पेसिफिक चैनल के साथ जिसका नाम है बायोकॉन्डा, अगर आप इसे बायोकॉन्डा सैल्मन 1.9.0 वर्जन के साथ रन करना चाहते हैं, आपको खाली अपने प्रोसेस में एक डायरेक्टिव ऐड करने की ज़रूरत है जिसका इस केस में नाम है कॉन्डा। कल को अगर आप डिसाइड करते हैं कि नहीं आपके लिए कंटेनर ज़्यादा सूटेबल है, तो आपको बस एक जगह चेंज करना है, अपने pipeline का लॉजिक नहीं चेंज करना, खाली कॉन्फ़िगरेशन चेंज करनी है। आ, अगर आपको कल को अपनी pipeline को जो आपने लैपटॉप पे डेवलप करी है अपने, कल को एक क्लस्टर में एग्जीक्यूट कराना है, तो आपको खाली कॉन्फ़िगरेशन चेंज करना है। आ, तो इन चीज़ों को Nextflow फैसिलिटेट करता है ताकि आप रिप्रोड्यूसिबल analysis कर सकें, आपका जो pipeline है वो पोर्टेबल हो और आपकी जो pipelines हैं वो स्केलेबल हो, क्योंकि लैपटॉप में ज़्यादा से ज़्यादा 50 सी पी यूज़ हो सकते हैं जहाँ तक मेरे को लगता है, आ, लेकिन क्लस्टर में आपके पास कोई लिमिट नहीं है। क्लाउड पे जाएंगे तो आप टेन थाउजेंड सी पी यूज़ यूज़ कर सकते हैं। तो ऐसी आप pipeline के लॉजिक को चेंज करने की ज़रूरत नहीं होगी, आपको खाली कॉन्फ़िगरेशन को चेंज करने की ज़रूरत होगी। तो आप इन चीज़ों को Nextflow के थ्रू अपने analysis में इंटीग्रेट कर सकते हैं। इसके साथ अब हम ट्रांजिशन करते हैं nf-core की तरफ। Nextflow एक तरह से nf-core की फाउंडेशन है। Nextflow एक सॉफ्टवेयर है, सॉफ्टवेयर डोमेन स्पेसिफिक लैंग्वेज है, जिसका यूज़ करके एन, आ, कुछ बायोइन्फॉर्मेटिशियंस ने एक कम्युनिटी स्टार्ट करी जिसका नाम है nf-core। तो nf-core का कोर गोल क्या है? nf-core जो है Nextflow की सारी एबिलिटीज़ को यूज़ करके bioinformatics कम्युनिटी, जो इसका आप कह सकते हो बर्थ जिस कम्युनिटी में हुआ था वो है bioinformatics. तो nf-core Nextflow की बेस्ट प्रैक्टिसेस को उस डोमेन में अप्लाई करता है। ले, लेकिन आज हमारे पास दूसरे डोमेन्स की भी pipelines हैं और हम बहुत ही अच्छे तरीके से एक्सपैंड कर रहे हैं बहुत डोमेन्स में। कल को आप पार्टिसिपेट करना चाहें तो प्लीज़ फील फ्री।
और ये कम्प्लीटली वॉलंटियर ड्रिवन प्रोसेस है। ये इसकी स्पेशल ब्यूटी है, ये ओपन कम्युनिटी है। आज के टाइम पे हमारे पास सेवेंटी फाइव pipelines हैं, पिचहत्तर pipelines हैं जो कि आप अपने डोमेन पे अप्लाई कर सकते हैं, जैसे RNA-Seq की पाइपलाइन होगी, प्रोटियोमिक्स की पाइपलाइन होगी, जीवैस की पाइपलाइन होगी। तो ये सारी pipelines आप nf-core के गिटहब या फिर nf-core की वेबसाइट पे देख सकते हैं। इसके साथ साथ nf-core जो है वो टूल्स पे भी काम करता है, टूल्स डेवलप करता है ताकि ये जो बहुत सारी pipelines हैं इनकी रेगुलर टेस्टिंग हो सके, इनकी आ, लोग जो ये pipelines बना रहे हैं वो सेम तरीके के पैटर्न्स यूज़ कर सकें और बेस्ट प्रैक्टिसेस यूज़ कर सकें। और इसके साथ साथ Nextflow nf-core के दो प्रोजेक्ट्स हैं जो कि है मॉड्यूल्स प्रोजेक्ट और एक है सब workflows प्रोजेक्ट। हम इनके बारे में और डेप्थ में बात करेंगे, लेकिन अभी के लिए शॉर्ट इंट्रोडक्शन कि मॉड्यूल्स और सब workflows प्रोजेक्ट्स जो हैं इनको आप अपनी पाइपलाइन में कभी भी यूज़ कर सकते हैं। तो आप नेक्स्ट nf-core में हम pipelines भी प्रोवाइड करते हैं और उन pipelines के बिल्डिंग ब्लॉक्स भी प्रोवाइड करते हैं, जैसे मॉड्यूल हो गया और मॉड्यूल्स का कॉम्बिनेशन हो गया सब workflows. तो nf-core की कोर फाउंडेशंस हैं कि आप अपने आ, हर, हर मतलब हर एक लैब अपना खुद की पाइपलाइन बनाए सेम प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए, तो एक उसका वो इतने लोगों के टाइम का एफिशिएंट यूज़ नहीं है। मे बी एफिशिएंट यूज़ ये है कि हम अपने एफर्ट्स को कंबाइन करें, एक पाइपलाइन बनाएँ और उसमें ऑप्शंस ऐड करें ताकि हर कोई बेनिफिट कर सके इन पाइपलाइन से। और हमारे पास nf-core में एक कॉमन टेम्पलेट है जो हम यूज़ करते हैं ताकि जो भी nf-core की टूलिंग को यूज़ करके पाइपलाइन लिखी गई है वो उसके पास वो बेस्ट प्रैक्टिसेस को यूज़ करे, वो टेस्टेबल हो कॉमन इंफ्रास्ट्रक्चर पे। और हमारा गोल ये है कि ये सारी pipelines हाई क्वालिटी हों और हर एक इंफ्रास्ट्रक्चर पे काम करें। आज के टाइम पे हमारे पास लगभग 4000 यूज़र्स हैं और 500 गिटहब ऑर्गेनाइजेशन मेंबर्स हैं। तो ये कुछ नंबर्स हैं जो आपको ये दिखाते हैं कि nf-core community के पीछे कितना मोमेंटम है। आ, आप ये देख सकते हैं कि हमारे पास आ, बहुत सारे कंट्रीब्यूटर्स हैं गिटहब पे, लगभग डेढ़ हज़ार कंट्रीब्यूटर्स और ट्विटर फॉलोअर्स हैं तीन हज़ार। और अगर आप फ्यूचर और ये कम्युनिटी रैपिडली ग्रो कर रही है तो ये कल को ये नंबर्स बहुत डिफरेंट दिख सकते हैं, आ, क्योंकि आज सुबह जैसे मैंने देखा तो लगभग हमारे पास स्लैक पे पाँच हज़ार लोग हैं। तो आप देख सकते हैं कि कम्युनिटी में कितना मोमेंटम है। दूसरी बात, इस कम्युनिटी की जो की जो कंट्रीब्यूटर्स हैं, वॉलंटियर्स हैं, वो जनरली इन एरियाज से हैं। हम आ, इस कम्युनिटी को डेफिनेटली दुनिया भर में ग्रो करना चाहते हैं, लेकिन आज के टाइम पे इस कम्युनिटी के मेजर यूज़र्स हमारे नॉर्थ अमेरिका, यूरोप और साउथ ईस्ट एशिया में हैं। हम ब्राज़ील, साउथ अफ्रीका और इंडिया में डेफिनेटली ग्रो कर रहे हैं। इसके साथ साथ ऑस्ट्रेलिया में भी हमारे काफ़ी यूज़र्स हैं अब। इसके साथ मैं आपको nf-core को लेके एक पब्लिकेशन प्रेजेंट करना चाहता हूँ जो कि नेचर बायोटेक नेचर बायोटेक्नोलॉजी में पब्लिश हुआ। और इस पब्लिकेशन में हमने ये हाईलाइट करने की कोशिश करी कि कितना ज़रूरी है bioinformatics कम्युनिटी के लिए स्टैंडर्ड, पोर्टेबल और रिप्रोड्यूसिबल pipeline यूज़ करना, ताकि जो भी आप जो इस भी कॉन्टेक्स्ट में आप ये pipelines यूज़ कर रहे हैं, ऐसा ना हो कि कल को आप किसी किसी पेशेंट के लिए वैक्सीन डेवलप कर रहे हैं या किसी पेशेंट के लिए डायग्नोस्टिक्स रूटीन डिज़ाइन कर रहे हैं, तो वो पूरा का पूरा डायग्नोस्टिक्स रूटीन चेंज हो जाए सिर्फ इसलिए कि आपने अपनी pipeline अब जो है दूसरे कंप्यूटर पर रन करी। तो जो बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं, nf-core का जो जो गोल है वो उन्हें इम्प्लीमेंट करने का है। इसके साथ हम ट्रांजिशन करते हैं Nextflow टावर की तरफ। Nextflow टावर, आपके पास अब Nextflow pipeline है, आ, आपने बेस्ट प्रैक्टिसेस यूज़ करी और अब आप जो है अपने टीम के अंदर कोलैबोरेट करना चाहते हैं, आप मॉनिटर करना चाहते हैं कि pipeline की प्रोग्रेस कैसी है। तो जो सिकेरा लैब्स है, जो Nextflow की लीडिंग कंट्रीब्यूटर है, उसने एक प्रोडक्ट बनाया Nextflow टावर, जो कि इन चीज़ों में आपकी हेल्प कर सकता है। आप अपना क्लाउड का इंफ्रास्ट्रक्चर भी एक सिंगल क्लिक के साथ क्रिएट कर सकते हैं, तो आपको क्लाउड की इतनी इन डेप्थ नॉलेज ज़रूरत नहीं है। इसके साथ आप आ, मैं ये बताना चाहूँगा कि Nextflow टावर के तीन वर्जन्स हैं। कम्युनिटी वर्जन है जो कि ओपन सोर्स है, एक क्लाउड वर्जन है जिसके फ्री और पेड टीयर्स हैं, और एक कम्प्लीटली एंटरप्राइज वर्जन है जो कि कमर्शियल वर्जन है। हम इस वीडियो सीरीज़ के एंड में आपको डेमो देंगे जो कि हम next tower dot N F, Nextflow tower का जो क्लाउड वर्जन है उस पर देंगे। और इसके साथ आ, हम अपने अगले सेक्शन की तरफ प्रोसीड करते हैं। इस मॉड्यूल में हम Nextflow ट्रेनिंग मटेरियल को एक्सेस करेंगे और कुछ हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस गेन करेंगे ताकि हम Nextflow के जो बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं, जो कोर कॉन्सेप्ट्स हैं, उनको अच्छे से समझ सकें। जैसे ही आप इस वेबसाइट पे जाते हैं, training training dot Nextflow dot I O, आप इस ट्रेनिंग पोर्टल पे आपकी स्क्रीन पे आप विजिबल होना चाहिए। हो सकता है कि आपका बैकग्राउंड वाइट कलर का हो, लेकिन वो थीम के अकॉर्डिंग वेबसाइट एडजस्ट करता है। इस ट्रेनिंग मटेरियल ये ट्रेनिंग मटेरियल जो है ये आपको हमेशा अवेलेबल रहेगा। तो आप कभी भी वापस आके इस ट्रेनिंग मटेरियल को रेफ़र करना चाहें तो आप बिल्कुल कर सकते हैं। और जो वर्कशॉप मटेरियल हम फॉलो करेंगे आज के लिए वो है पहला बेसिक Nextflow ट्रेनिंग वर्कशॉप। इस वर्कशॉप में आप देख सकते हैं कि हमारे पास काफ़ी सेक्शंस हैं। अभी के लिए हम एनवायरनमेंट सेटअप और इंट्रोडक्शन कवर करेंगे। अगले सेशन में हम कवर करेंगे सिंपल RNA-Seq pipeline. तो अगर आप जैसे हमारी एक्सपेक्टेशन है कि इस सेशन के एंड में आप Nextflow pipeline लिखने का थोड़ा एक्सपीरियंस गेन करें और आप चैनल्स, प्रोसेसेस और ऑपरेटर्स के बारे में आइडिया हो आपको। आपको ये आइडिया हो कि कंटेनराइज workflows क्या है और क्यों ज़रूरी है। आपको डिफरेंट एग्जीक्यूशन प्लेटफॉर्म्स, शायद आप याद करें कि जैसे हमने बात करी थी Nextflow कोड, सॉफ्टवेयर और कंप्यूट के बारे में, तो हम यहाँ पे कंप्यूट को कवर करेंगे और उसके बाद हम Nextflow कम्युनिटी और इकोसिस्टम के बारे में बात करेंगे। तो इस ट्रेनिंग को करने के लिए आपको Nextflow की ज़रूरत पड़ेगी और एक कोड एडिटर की ज़रूरत पड़ेगी। इसके साथ साथ आइडियली Nextflow डॉकर कंटेनर्स की ज़रूरत पड़ेगी और उसके बाद हम थोड़ा सा आपको Nextflow टावर का ओवरव्यू देंगे। लेकिन अगले सेशन के लिए हम बात करते हैं एनवायरनमेंट सेटअप के लिए। तो जैसे कि मैंने पहले भी बताया था कि इस ट्रेनिंग को हमने डिज़ाइन करा है गिटपॉड को गिटपॉड को कंसिडर करके, क्योंकि गिटपॉड अगर आप यूज़ करेंगे तो आपको कुछ भी अलग से इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आ, और गिटपॉड को स्टार्ट यूज़ करने के लिए आपको सिर्फ एक इस बटन पे क्लिक करना है और आपको गिटपॉड पे ये ले जाएगा। मैं जल्दी से ये ट्रेनिंग वेबसाइट खोलता हूँ दूसरी वेब दूसरे पेज पे। अगर आपने गिटपॉड पहली बार खोला है, जैसे मैंने अभी खोला है, तो आपको अपने गिटहब अकाउंट के साथ इसे ऑथेंटिकेट करना होगा। इसी वजह से गिटहब अकाउंट ज़रूरी है इस ट्रेनिंग के लिए। तो एक बार ऑथेंटिकेशन जैसे ही पूरा होता है तो गिटपॉड हमारे लिए वर्क स्पेस बनाने लगेगा और जो हमने एक डॉकर कंटेनर बनाया है जिसका आप यूज़ कर सकते हैं उसको डाउनलोड करके आपके लिए एक एनवायरनमेंट सेटअप कर देगा। आ, अब हम ट्रेनिंग पे वापस जाते हैं ताकि हम ट्रेनिंग के बारे में थोड़ा सा जानकारी ले सकें। जैसे एनवायरनमेंट सेटअप है, उसमें हमने बात करी अभी लोकल, उसमें अभी बात करी गिटपॉड इंस्टॉलेशन की, जो कि इसका सेकंड पॉइंट है 1.2। अगर आप यहाँ क्लिक करें तो आप डायरेक्टली वहाँ पे लैंड करेंगे। लेकिन हमने आ, आपके पास ये भी ऑप्शन है कि आप लोकल इंस्टॉलेशन सेटअप करके हमारा जो मटेरियल है, ट्रेनिंग मटेरियल, सब कुछ साथ में फॉलो कर सकते हैं। थोड़ा सा उसमें सरप्राइजेस हो सकते हैं क्योंकि ये चीज़ें डिपेंड करती हैं कि आपके पास लिनक्स सिस्टम है, मैक सिस्टम है या फिर विंडोज़ है, और आपने परमिशंस उन डॉकर इंस्टॉलेशन को सही परमिशन है कि नहीं, जावा सेटअप है कि नहीं। आ, तो अगर आप इंस्टॉल करना चाहें लोकली तो आप मोर देन welcome, आप आ, हमारी वेबसाइट के इंस्ट्रक्शंस फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे Nextflow को इंस्टॉल करना बहुत इजी है, लेकिन Nextflow को रन करने के लिए हम उम्मीद यह है कि आपके पास जावा पहले से सेटअप है और आपके पास डॉकर इंस्टॉल होना चाहिए पहले से, और ट्रेनिंग मटेरियल भी आप लोकली कॉपी, एक लोकल कॉपी बना सकते हैं, और जैसे ही आपने लोकल कॉपी बनाई तो आप उसके अंदर जाके ट्रेनिंग स्टार्ट कर सकते हैं। गिटपॉड में आपको कुछ अलग से सेटअप करने की ज़रूरत नहीं है, ये सब हमने अपनी तरफ से सेटअप करके दिया है आपको। और अगर हम वापस गिटपॉड जाके देखें तो आपकी स्क्रीन पे कुछ ऐसा नज़र आना चाहिए। आ, ये सिंपल ब्राउज़र है जिसमें जो हमारी डॉक्यूमेंटेशन है उसकी एक कॉपी आपके रेफरेंस के लिए हमने ऐड करी है ताकि आप आ, आपको अलग से टैब चेंज ना करना पड़े, आप अपने एडिटर के अंदर अपने सेम ब्राउज़र विंडो में इनको देख सकें। कुकीज़ को हम एक्सेप्ट करते हैं और एक्सेप्ट करने के तुरंत बाद हमारे पास सेम एक्सेस है। सॉरी, ये हमें मिनिमाइज़ करना है और मैं ड्रैग करके इसका साइज़ थोड़ा छोटा कर देता हूँ। लेफ्ट हैंड साइड में जिन लोगों ने विजुअल स्टूडियो कोड पहले यूज़ करा है उनके लिए ये इंटरफेस बहुत फेमिलियर होना चाहिए, क्योंकि आ, ये बेसिकली आपको विजुअल स्टूडियो कोड आपको देता है गिटपॉड, जो कि आप इस यूज़ कर सकते हो अपने प्रैक्टिस के लिए, अपने ट्रेनिंग के लिए। आ, तो लेफ्ट हैंड साइड में मैं ये आप आप ये एक्सप्लोरर मेन्यू देख रहे हैं जिसमें आप देख सकते हैं कि ट्रेनिंग मटेरियल का जो फोल्डर है उसके अंदर क्या क्या अवेलेबल है। जैसे डेटा अवेलेबल है, डेटा के अंदर सब फोल्डर्स हैं, उनके अंदर फास्टक्यू फाइल्स हैं और फास्टा फाइल्स हैं, बहुत सारे एग्जांपल्स हैं इस डेटा फोल्डर के अंदर, और मॉड्यूल्स और कुछ Nextflow स्क्रिप्ट्स हैं। Nextflow स्क्रिप्ट्स के साथ Nextflow स्क्रिप्ट, कोई भी स्क्रिप्ट जो कि एंड करती है डॉट एन एफ से, वो एक Nextflow स्क्रिप्ट है, और जो डॉट कॉन्फिग से एड कर, एंड करती है वो Nextflow की कॉन्फ़िगरेशन फाइल है। तो हम इस पूरे सेक्शन को कवर करेंगे, आ, लेकिन उससे पहले मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, हम बात करेंगे Nextflow के बेसिक कॉन्सेप्ट्स के बारे में पहले।
आ, इसके लिए क्योंकि अभी हमें ज़रूरत नहीं है, मैं ये बंद कर देता हूँ। और यहाँ पे हम आ, वापस ब्राउज़र के आ, जो वी एस सॉरी जो गिटपॉड का विजुअल स्टूडियो कोड है उसके अंदर जो हमारा ब्राउज़र खुला है उसमें हम बात कर सकते हैं उसी को लेके। तो Nextflow के बेसिक कॉन्सेप्ट्स क्या हैं? Nextflow एक वर्कफ्लो ऑर्केस्ट्रेशन इंजन है एंड डोमेन स्पेसिफिक लैंग्वेज है। डोमेन का मतलब यहाँ पे हो गया अगर आपको पैरेलल कंप्यूटेशन करनी है तो Nextflow आपको ये फैसिलिटेट करेगा। Nextflow आपके लिए आसान बनाएगा कि आप अपने पास, आपके पास जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर है उसे 100% यूसेज कर सकें। और इसके अलावा Nextflow आपकी मदद करता है कि आप एक वर्कफ्लो को रन कर सकें। तो जो भी आपने अपना लॉजिक बनाया अपने डोमेन के हिसाब से, वो आप Nextflow लैंग्वेज को यूज़ करके एक्सप्रेस कर सकते हैं और बाद में Nextflow को यूज़ करके आप उस वर्कफ्लो को एग्जीक्यूट कर सकते हैं। Nextflow का फाउंडिंग और one of the core ideas है लिनक्स प्लेटफॉर्म का और लिनक्स प्लेटफॉर्म का प्रेवलेंस data-science में, और दूसरा जो यूनिक्स फिलोसफी है। अ, पहले बात करते हैं लिनक्स प्लेटफॉर्म की। तो Linux platform lingua franca of data science, इसका मतलब ये है कि जैसे लिनक्स प्लेटफॉर्म में आप अ, अपने data-science के टूल्स को कंबाइन कंपाइल कर सकते हैं, जीपी यूज़ कर सकते हैं, आप ये बाकी प्लेटफॉर्म्स पे भी कर सकते हैं, लेकिन मेजॉरिटी आज के टाइम पे मेजॉरिटी डिप्लॉयमेंट यूसेज जो है, मेजॉरिटी लर्निंग यूसेज जो है वो लिनक्स प्लेटफॉर्म्स के थ्रू है, data-science में, bioinformatics में। uh, और लिनक्स में आपके पास बहुत सारे कमांड लाइन टूल्स अवेलेबल होते हैं uh, जो कि आप यूज़ कर सकते हैं डेटा को ट्रांसफॉर्म करने के लिए या सिस्टम की इंफॉर्मेशन लेने के लिए। लेकिन जब भी आप data-science की बात करेंगे, हम आ, आ, मुझे लगता है कि हम इस बात को अग्री कर सकते हैं कि हम ज़्यादातर डेटा ट्रांसफॉर्मेशंस की बात करेंगे। डेटा ट्रांसफॉर्मेशन का लॉजिक कुछ भी हो, लेकिन एक इनपुट होगा, एक आउटपुट होगा। तो लिनक्स की फिलॉसफी सेम है और Nextflow जो है इस फिलॉसफी को पूरी तरह से इम्प्लीमेंट करता है और एक्सेप्ट करता है। और Nextflow एक स्टेप आगे जाता है और इस फिलॉसफी को एक्सटेंड करता है। वो कैसे करता है कि Nextflow आपको जो है अलाउ करता है कि आप अपने workflows को पोर्टेबल और रिप्रोड्यूसेबल बना सकें। मतलब ये हुआ कि अगर आ, कोई उबुंटू लिनक्स 20.04 यूज़ कर रहा है या फिर कोई सेंटोएस या अमेज़न लिनक्स या कोई भी अलग तरीके का लिनक्स यूज़ कर रहा है, तो वो उन सारे सिस्टम्स में पोर्टेबल हो। और Nextflow एक स्टेप और जाता है कि अगर आप डॉकर यूज़ करते हैं तो ये सारा का सारा पाइपलाइन का लॉजिक जो है आपका वो हर एक ऑपरेटिंग सिस्टम में वैलिड है। दूसरा, scalability and of parallelization and deployment. तो इसका मतलब हुआ कि अगर आपके पास दस हज़ार सी पी यू अवेलेबल हैं तो आप चाहें तो उन सब सी पी यूज़ को अपने सिस्टम में, अपने पाइपलाइन में यूज़ कर सकते हैं। और ये दस हज़ार सी पी यूज़ जनरली एक लैपटॉप में अवेलेबल नहीं होंगे, ये अवेलेबल होंगे क्लाउड में या फिर आपके एच पी सी क्लस्टर्स में। तो आप अपनी pipelines को डेवलप कर सकते हैं अपने लैपटॉप पे, अपने नोटबुक्स पे, और जब आप हंड्रेड परसेंट श्योर हैं कि अब सही काम कर रहा है सब चीज़ और आपने जो लॉजिक चाहिए वो आपने इम्प्लीमेंट कर लिया, आप उस पाइपलाइन को लेके क्लस्टर में भेज सकते हैं या क्लाउड में भेज सकते हैं या कुबरनेटिस में भेज सकते हैं और हाईली स्केलेबल एनवायरनमेंट में एग्जीक्यूट कर सकते हैं। इसके अलावा Nextflow ऑफर करता है आपको existing tool system and industry standards, जैसे डॉकर एक इंडस्ट्री स्टैंडर्ड है फॉर कंटेनराइजेशन, और और भी बहुत सारे टूल्स हैं जैसे कॉन्डा हो गया जो कि एक इंडस्ट्री स्टैंडर्ड है रिप्रोड्यूसेबल data-science के लिए। तो आपको Nextflow नेटिव इंटीग्रेशन देता है इन सारी चीज़ों से। अब हम बात करते हैं प्रोसेस की। आ, इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि हो सकता है कि कोई पॉइंट आपको थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लगे, तो ये ऑनलाइन वीडियोस हैं, आप कभी भी इस वीडियो को पॉज कर सकते हैं, वापस जा सकते हैं और उस एक्सप्लेनेशन को फिर से देख सकते हैं। अगर एक्सप्लेनेशन क्लियर नहीं है तो आप डेफिनेटली हम आ, हमसे बात कर सकते हैं स्लैक चैनल पर, और आ, हमारे जो वॉलंटियर्स हैं वो बहुत खुश होंगे आपकी मदद, अगर वो आपकी मदद कर सकेंगे। तो Nextflow का जो बिल्डिंग ब्लॉक है कि आप जो भी अपना टूल या फिर अपना सॉफ्टवेयर या फिर अपना डेटा ट्रांसफॉर्मेशन स्क्रिप्ट अगर आप उसे एक पाइप, एक वर्कफ्लो में डालना चाहते हैं, आपको उसे एक प्रोसेस के अंदर रैप करके रखना होगा। तो मतलब आप प्रोसेस को कैसे इमेजिन कर सकते हैं? प्रोसेस को आप एक बॉक्स की तरह इमेजिन कर सकते हैं जिस बॉक्स के अंदर आप अपना डेटा ट्रांसफॉर्मेशन लॉजिक रखते हैं। आ, दूसरा, उस प्रोसेस अगर आप दो या तीन प्रोसेस को प्रोसेसेस को कनेक्ट करना चाहते हैं तो आप कैसे कर सकते हैं? आ, जैसे मानते हैं सिनेरियो कि प्रोसेस ए का आउटपुट जो है वो प्रोसेस बी के इनपुट में जाना चाहिए, तो जो भी फाइल जहाँ पे भी डेवलप जनरेट हुई उसे प्रोसेस बी तक हम चैनल के थ्रू भेजते हैं। तो जैसे जब मैंने स्टार्ट करा था Nextflow तो मेरे लिए एक विजुअल एनालॉजी बहुत सिंपल था। जैसे आप ये मान लो हाईवेज हो गए और सिटीज़ हो गई, तो एक सिटी हो गई, उसे आप सिटीज़ जो है हाईवेज के थ्रू कनेक्टेड हैं। अगर आपको एक सिटी से दूसरी सिटी तक आ, कुछ मटेरियल भेजना है या फिर आ, खुद ट्रैवल करना है तो आप उस एक सिटी से स्टार्ट कर सकते हैं, हाईवे को फॉलो करके दूसरी सिटी तक रीच कर सकते हैं। तो ये इस इस विजुअलाइजेशन ने मेरी हेल्प करी थी, आ, शायद आपकी भी इससे हेल्प हो। लेकिन अगर आप प्योरली टेक्निकल टर्म्स में बात करना चाहें तो उसका मतलब है कि एक प्रोसेस होगा और एक प्रोसेस है और एक चैनल है। तो उस चैनल में अगर आप तीन तरह तीन डेटा डालते हैं, like data X, data Y, data Z, और आपने एक प्रोसेस बनाया है, उस हर एक प्रोसेस एक डेटा को, एक डेटा इनकमिंग डेटा को लेगा और उसे स्पेशलाइज कर देगा एक टास्क में। तो प्रोसेस से टास्क जनरेट होते हैं आ, हर एक डेटा के स्पेसिफिक। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं कि डेटा एक्स जो है वो प्रोसेस के आ, उस प्रोसेस प्रोसेस के डोमेन में एंटर हुआ, उसके बाद प्रोसेस ने उस डेटा को लिया और उस एक स्पेशलाइज स्क्रिप्ट बना दी जिसको हम कहते हैं टास्क। तो जैसे ही ये टास्क रन होता है एक आउटपुट एक्स जनरेट होता है। सिमिलरली वाई वाई को जब प्रोसेस ने अकोमोडेट करा, उसके लिए एक प्रोसेस को आप ब्लूप्रिंट की तरह समझ सकते हैं। तो प्रोसेस जब डेटा वाई को हम प्रोसेस के ब्लूप्रिंट से कंबाइन करते हैं तो टास्क टू जनरेट हुआ। डेटा जेड को हम प्रोसेस के ब्लूप्रिंट से कंबाइन करते हैं तो टास्क थ्री जनरेट हुआ। तो हर एक टास्क का एक खुद का आउटपुट है। तो इस लॉजिक को प्रोसेसेस और चैनल्स को यूज़ करके आप अपने स्क्रिप्ट्स को, चाहे वो किसी भी लैंग्वेज में लिखी हों, उन्हें अपने वर्कफ्लो में इंटीग्रेट कर सकते हैं। इसके बाद एग्जीक्यूशन एब्स्ट्रैक्शन, इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप Nextflow को आ, अपने अपना जो लॉजिक है उसे, अपना जो वर्कफ्लो का लॉजिक है उसे एक स्क्रिप्ट में लिखा, जिसे आपने यहाँ देख रहे हैं Nextflow scripts, script one dot N F, script two dot N F, ये Nextflow workflows हो गए। तो आपने अपना लॉजिक जो है अपने प्रोग्राम का उसे स्क्रिप्ट में लिखा और उसे शायद अगर मैं दूसरी जगह पे जाऊँ तो स्क्रीन ज़्यादा है, हाँ यहाँ ज़्यादा बढ़िया है। तो हम यहाँ पे कंटिन्यू करते हैं ताकि स्क्रीन स्पेस हमारे पास ज़्यादा हो। एग्जीक्यूशन एब्स्ट्रैक्शन, हम बात कर रहे थे कि आपने अपना जो लॉजिक लिखा है वर्कफ्लो का वो एक स्क्रिप्ट में लिखा और आप उसे जहाँ पे भी रन करना चाहें वो आप अलग फाइल में लिखते हैं, जैसे nextflow dot config file थी। तो कल को अगर आप अपने लैपटॉप से उस लॉजिक को हटाकर एक क्लस्टर में जनरेट करना चाहें, रन करना चाहें या फिर अपने क्लाउड में रन करना चाहें, तो आपको अपने pipelines का लॉजिक नहीं चेंज करना, आपको खाली कॉन्फ़िगरेशन पे चेंज करना है। तो उसे हम कहते हैं एब्स्ट्रैक्शन।
ठीक, जैसे ये Nextflow pipeline होगी, मैं थोड़ा सा यहाँ पे जूम करता हूँ। हम्म, आप अपने किसी भी पाइपलाइन, किसी भी प्रोसेस को, आप अपने प्रोसेस को किसी भी लैंग्वेज में लिख सकते हैं और जैसे ही वो आप अपने प्रोसेसेस को बनाया उन्हें आप कनेक्ट कर सकते हैं चैनल्स के थ्रू। अगर आप थ्योरेटिकल कंप्यूटर साइंस की तरफ देखें तो जो Nextflow की जो सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के टर्म्स में बिल्डिंग ब्लॉक है वो है डेटा फ्लो प्रोग्रामिंग। तो इसका मतलब ये है कि जो भी चैनल्स हैं, चैनल्स के थ्रू प्रोसेसेस का इनपुट और आउटपुट कंट्रोल होगा, जिसके बारे में अभी हमने बात करी थी। उसके बाद आप अपने सॉफ्टवेयर आप अपने सॉफ्टवेयर डिपेंडेंसीज को एक कंटेनर के अंदर बंडल करके अपने प्रोसेस के साथ अटैच कर सकते हैं। तो जब भी आपका प्रोसेस रन होगा तो वो प्रोसेस एक स्पेसिफिक कंटेनर को यूज़ करेगा या फिर एक स्पेसिफिक कॉन्डा एनवायरनमेंट को यूज़ करेगा। इसके साथ साथ जो आपकी जो pipeline है उसे आप वर्जन कंट्रोल सिस्टम्स में होस्ट कर सकते हैं, जैसे गिट, गिटहब, गिटलैब, बिटबकेट और या Amazon code commit, Azure repository systems, इनमें से किसी में भी सेव कर सकते हैं। जब आपने अपनी pipeline को बना लिया, जो भी लॉजिक था आपने उसे एक्सप्रेस कर दिया कोड में, उसके बाद आप इसे रन करना चाहते हैं तो Nextflow रन टाइम की बात आएगी, जो उस कोड को लेता है और उसे ट्रांसलेट करता है ताकि जो आपका एग्जीक्यूशन प्लेटफॉर्म है उसे समझ सके, क्योंकि ये सारे एग्जीक्यूशन प्लेटफॉर्म्स अलग-अलग तरीके से काम करते हैं। तो ये Nextflow की रिस्पॉन्सिबिलिटी है और एक तरह से Nextflow का फीचर है कि जो भी आपने pipeline बनाई उसे वो इन प्लेटफॉर्म्स के लिए सूटेबल बना दे। इसके बाद हम बात करते हैं Nextflow लैंग्वेज की, ना कि रन टाइम की। ठीक, तो जो Nextflow लैंग्वेज है वो उस जनरली आप कह सकते हैं स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है और वो डिक्लेरेटिव है। तो इसमें आप फॉर लूप शायद आपने बाकी लैंग्वेजेस में देखा होगा, वो सब ना मिले आपको, क्योंकि इसमें डिक्लेरेटिव का मतलब हो गया कि आप Nextflow को ये बता रहे हो कि क्या करना है, कैसे करना है, वो Nextflow खुद आपके लिए डिसाइड करता है। जैसे आपको एक नया जैसे आपने एक प्रोसेस बनाया, उसमें आपने डेटा भेजा, तो आपको ये बताने की ज़रूरत नहीं कि डेटा इस डायरेक्टरी से लो और इस डायरेक्टरी तक मूव करो, ये सब Nextflow आपके लिए खुद करेगा। इस वजह से Nextflow एक फ्लेक्सिबल अप्रोच ऑफर करता है आपको। और Nextflow की जो फाउंडेशन है सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के टर्म्स में वो है ग्रूवी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, जो कि एक तरह से आप कह सकते हैं कि सुपर सेट है जावा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का।
तो जावा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में आपको बहुत सारी चीज़ें लिखनी पड़ती हैं, बहुत सारी क्लासेस इंपोर्ट करनी पड़ेंगी ताकि आप कुछ फंक्शनैलिटी इंप्लीमेंट कर सकें। ग्रूवी लैंग्वेज उसे थोड़ा यूज़र फ्रेंडली बनाता है। उसको ये भी कहा जाता है कि ये जावा के लिए एक तरह से पाइथन है। तो आप अगर जावा की लाइब्रेरीज यूज़ करना चाहते हैं और यूज़र फ्रेंडली तरीके से यूज़ करना चाहते हैं तो आप ग्रूवी को यूज़ कर सकते हैं। लेकिन आपको नॉर्मली इतनी ज़रूरत नहीं पड़ेगी Nextflow प्रोग्रामिंग में, लेकिन जस्ट फॉर अंडरस्टैंडिंग Nextflow को ग्रूवी लैंग्वेज के थ्रू इम्प्लीमेंट करा है और एक आप ये देख सकते हैं कि Nextflow is extension of Groovy programming language. तो अगर आप कल को अपनी अंडरस्टैंडिंग Nextflow की बहुत अच्छी करना चाहते हैं तो आप ग्रूवी लैंग्वेज को एक्सप्लोर कर सकते हैं, लेकिन ये रिक्वायरमेंट नहीं है। आ, तो अब हम स्टार्ट करते हैं पहली स्क्रिप्ट से। आ, हम वापस जाते हैं अपने ब्राउज़र में और अगर आप यहाँ क्लिक करेंगे, जैसे टॉप जो टॉप लेफ्ट में एक ऑप्शन आता है टर्मिनल, उसमें अगर आप न्यू टर्मिनल क्लिक करेंगे तो आप टर्मिनल फिर से खोल सकते हैं। स्पेस गेन करने के लिए मैं क्या करूँगा, मैं ये पोर्ट्स का ऑप्शन बंद करता हूँ ताकि टर्मिनल का ऑप्शन पूरी तरह से खुल जाए और मैं अपना हेड शॉट जो है उसे मैं टॉप पे मूव कर देता हूँ ताकि हम ऑप्शन देख सकें लो पे। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि यहाँ पे बहुत सारे टर्मिनल्स हैं। आप ये लेटेस्ट टर्मिनल बंद कर सकते हैं क्योंकि आपको इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप स्टार्ट Nextflow ट्यूटोरियल का टर्मिनल खोल के उस पर आगे कंटिन्यू कर सकते हैं। आ, मैं यहाँ पे जो स्क्रीन अपने एडिटर पे वापस आया, गिटबॉट पे वापस आया। अब हम वापस अपना एक्सप्लोरर खोलते हैं और जो पहली स्क्रिप्ट है हेलो डॉट एन एफ उसको खोल के उसकी स्टडी करते हैं। आ, इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आप अगर आपने लोकल सेटअप करा है तो मैं आपको कुछ टिप्स देना चाहूँगा जिससे आप कंफर्म कर सकें कि एवरीथिंग इज़ ओके. आप क्या कर सकते हैं, Nextflow इन्फो टाइप कर सकते हैं, जिससे आपको Nextflow अपने इंफॉर्मेशन देगा, जैसे कि कौन सा वर्जन है, कौन कब क्रिएट किया गया था और कौन सा सिस्टम है जिस पे Nextflow रन हो रहा है और कौन सा जावा है, जावा वर्जन है। तो जावा वर्जन जावा बहुत सारे वर्जन्स में अवेलेबल है। हम रेकमेंड करते हैं कि आप जावा 11 से ऊपर के वर्जन्स यूज़ करें Nextflow के साथ। तो इस एनवायरनमेंट में सब कुछ सेटअप है पहले से, लेकिन अगर आपने लोकल सेटअप करा तो प्लीज़ आप ये देखिए कि आपके पास सारी चीज़ें हैं कि नहीं। तो Nextflow उस स्टेज तक काम करना चाहिए। इसके बाद हम बात कर सकते हैं हम हेलो स्क्रिप्ट की, और मैं ये जो एरिया है इससे मैं डिवाइड करूँगा ताकि हम अपना डिवाइड कर सकें ऐसे, ताकि हम जो ट्यूटोरियल है उसे ब्राउज़र के अंदर ही फॉलो कर सकें और हमें दूसरे टैब में जाने की ज़रूरत ना पड़े।
स्क्रीन बचाने के लिए हम क्या कर सकते हैं, मैक्सिमाइज कर सकते हैं ताकि हमारे पास और स्क्रीन स्पेस हो। या और इसमें अब हमारे पास रिलेटिवली मोर स्पेस है, तो हम स्क्रिप्ट हम यहाँ पे भी अपना पेज चेंज करेंगे ताकि हम हम्म यहाँ पे आए। अब हम कवर करेंगे हमारी पहली स्क्रिप्ट जिसका नाम है हेलो डॉट एन एफ। इस स्क्रिप्ट में हम बेसिकली एक बहुत एलिमेंट्री कॉन्सेप्ट कवर करेंगे, जो कि है कि अगर आपके पास एक, एक स्ट्रिंग है उसे आप कैसे डिवाइड कर सकते हैं चंक्स में। तो आप इस स्क्रिप्ट को अच्छे से आ, समझ सकते हैं। पहले हम एक बार न, एक बार कवर करते हैं यहाँ से टॉप से बॉटम तक, उसके बाद हम एक एक पार्ट को एक्सप्लेन करेंगे। तो जैसे आप यहाँ देख रहे हैं, यहाँ पे हमने कुछ पैरामीटर्स ऐड करे हैं, params डॉट ग्रीटिंग। तो ये एक स्क्रिप्ट का पैरामीटर है। जब भी आप स्क्रिप्ट रन करेंगे तो अगर आपने कस्टम वैल्यू नहीं दी ग्रीटिंग की, ये हेलो वर्ल्ड की वैल्यू यूज होगी उस उस रन में। आ, उसके बाद हम ये जो भी वैल्यू है ग्रीटिंग के अंदर उसे हम चैनल के थ्रू आगे भेजेंगे। तो हम एक चैनल बनाते हैं यहाँ पे और उस चैनल का नाम देते हैं ग्रीटिंग अंडरस्कोर सी एच। जैसे ही हमने चैनल बनाया, अब चैनल्स के थ्रू हमें चैनल्स में हमारे पास डेटा आ गया, लेकिन डेटा को प्रोसेस करना है। तो डेटा को प्रोसेस हम करते हैं एक एक प्रोसेस ब्लॉक के थ्रू। सो Nextflow लैंग्वेज में प्रोसेस ब्लॉक का रोल है कि वो इनपुट डिसाइड करे, आउटपुट डिसाइड करे और जो मेन स्क्रिप्ट है उसे रन करे। यहाँ पे आप नोटिस कर रहे हैं कि हमने अभी स्क्रिप्ट नहीं लिखा, लेकिन अगर आप स्क्रिप्ट नहीं भी लिखते हैं तो ये अंडरस्टूड है कि जो जो लास्ट पार्ट है वो एक्चुअल स्क्रिप्ट है उस प्रोसेस की। तो ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो लिख सकते हैं, नहीं लिख सकते। आ, अभी के लिए मैं एक प्रोसेस में स्क्रिप्ट लिखूंगा ताकि हम बाद में फिर से रेफर कर सकें। उसके बाद सिमिलरली दूसरा प्रोसेस है हमारे पास कन्वर्ट टू अपर। आप अगर स्क्रिप्ट को खाली रीड करना चाहते हैं जल्दी से तो आप इन दोनों प्रोसेस को एक इवन फोल्ड कर सकते हैं। उसके बाद आप मेन जो लॉजिक है वर्कफ्लो का उसे आप यहाँ देख सकते हैं। आपने अभी तक हमने कवर करा है कि एक पैरामीटर है, एक ग्रीटिंग चैनल बनाया और दो प्रोसेस हैं हमारे। अब देखते हैं कि इस स्प्लिट लेटर्स प्रोसेस में हमने ग्रीटिंग चैनल का जो कंटेंट है उसे भेज दिया। इसका मतलब अगर आप देखें तो ग्रीटिंग चैनल में कंटेंट है जो कि params डॉट ग्रीटिंग है। params डॉट ग्रीटिंग की वैल्यू है हेलो वर्ल्ड। तो इसका मतलब अब सीधे सीधे ये भी कह सकते हैं कि हेलो वर्ल्ड जो है वो हमने चैनल बना के इस जगह इस प्रोसेस के अंदर भेजा।
जब हमने इस प्रोसेस के अंदर भेजा, अब हम यहाँ देखते हैं कि क्या होता है। उसका इनपुट आया, इसकी वैल्यू होगी हेलो वर्ल्ड। जब हेलो वर्ल्ड इसके अंदर आया, अब स्क्रिप्ट एग्जीक्यूट होगी। तो ये यहाँ पे हो, ये आप रिप्लेस कर सकते हैं x जो इसका इनपुट है उसे आप कह सकते हैं डायरेक्ट हेलो वर्ल्ड, ये एक्स्ट्रा कोटेशन मार्क्स हटा के। उसके बाद वो वो एग्जीक्यूट होगा सेम लॉजिक इस टूल के साथ। अब हम अगर Nextflow से बाहर आके लिनक्स पे ये लॉजिक एग्जीक्यूट करके देखें तो हम देख सकते हैं कि क्या आउटपुट होगा। अब जैसे मैं डालूं, जैसे मैं खाली लिखूं यहाँ पे हेलो, उसके बाद split minus p six chunk, sorry chunk, और उसे मैं एंटर करता हूँ। अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो अब उस उस स्ट्रिंग के चंक्स बन चुके हैं यहाँ पे, है ना। तो अब हम इस चंक को डिलीट कर देते हैं ताकि हमारे पास एक्स्ट्रा मटेरियल ना हो। और कोई चंक की फाइल नहीं है तो हम वापस अपने ओरिजिनल स्टेट में आ चुके हैं। लेकिन अब आप देख सकते हैं कि जैसे ये वर्ड होगा, आ, ये जो स्ट्रिंग है ये दो वर्ड से बनी है, हेलो वर्ल्ड, तो इसके दो चंक्स बनने चाहिए डिपेंडिंग कि हर एक चंक जो है वो छः कैरेक्टर्स का है। तो अगर छः से ज़्यादा कैरेक्टर्स हैं तो वो दूसरा चंक बनाएगा, अगर छः से कम कैरेक्टर हैं तो वो एक ही चंक में ऐड कर देगा। इसी वजह से हमारे पास एक ही चंक बना था। अब अभी हम इस लाइन को कमेंट कर देते हैं और इस लाइन को भी कमेंट कर देते हैं और इस वर्कफ्लो को रन करके देखते हैं कि क्या होगा। Nextflow रन हेलो। आप देख सकते हैं कि ये प्रोसेस एग्जीक्यूट हुआ। उस प्रोसेस की एक आईडी है, आ, एक आईडी है जिसे हम कहते हैं हैश। एग्जीक्यूट हुआ लोकल एग्जीक्यूटर पे और इस प्रोसेस, इस पर्टिकुलर एग्जीक्यूशन का नाम है नॉस्टैल्जिक पेन। सो ये रैंडम नेम्स हैं जो कि आप आपको Nextflow देता है। आप इन नेम्स को ओवरराइड करके मीनिंगफुल नेम्स भी दे सकते हैं, तो ये आपकी चॉइस है। लेकिन हम ये देख सकते हैं कि हमें स्क्रीन पे कोई आउटपुट अलग से नहीं दिखा, है ना। अगर हम स्क्रीन पे आउटपुट देखना चाहते हैं आ, कि स्प्लिट लेटर्स ने जब आ, ये प्रोसेस, ये स्क्रिप्ट रन करी तो उसके आउटपुट में बहुत सारे चंक्स बनने चाहिए थे, तो वो बने, लेकिन हमें आउटपुट नहीं पता अभी कहाँ पे है। स्क्रीन पे नहीं दिखा डायरेक्ट। अगर आप एलएस करें तो मैं शायद ये ऊपर ला सकता हूँ, यहाँ पे इजी है। आ, आप यहाँ देख सकते हैं कि एक नया फोल्डर है वर्क डायरेक्टरी नाम का, इसके अंदर सारे ऑपरेशंस एग्जीक्यूट हुए हैं अभी। आ, अब अगर मैं आउटपुट देखना चाहता हूँ लेटर सी एच का, तो मैं इस तो मैं सेम पैटर्न फॉलो करता हूँ यहाँ पे। यहाँ पे लिखता हूँ इट, जो हमने यहाँ लिखा है सेम तरीके से तरीके से पैटर्न, और मैं उसे यहाँ एग्जीक्यूट करके देखता हूँ। इस बार हमारी स्क्रीन पे कुछ एक्स्ट्रा प्रिंट होना चाहिए, क्योंकि हमने Nextflow को बताया कि जो भी आउटपुट है स्प्लिट लेटर्स का, जिसका नाम हमने दिया है लेटर्स चैनल, उसको हमें व्यू करना है। तो इस बार Nextflow ने हमें एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन प्रिंट करके दी। पिछली बार Nextflow ने हमें नहीं प्रिंट करके दिया था क्योंकि हमने इसके बारे में रिक्वेस्ट नहीं करी थी। अगर हम वापस ओरिजिनल स्क्रिप्ट की तरफ बढ़ें तो हम इस पार्ट को रिमूव कर सकते हैं आप, या फिर एडिट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि कमेंट का तरीका कैसा है Nextflow में। अगर हम वापस ओरिजिनल स्क्रिप्ट की तरफ बढ़ें तो उसमें हम देख सकते हैं कि जो आउटपुट है स्प्लिट लेटर्स का, उसे हमने फ्लैट करा है, फ्लैटन। हम इन कॉन्सेप्ट्स को धीरे धीरे इंट्रोड्यूस करेंगे, लेकिन ये आपका फर्स्ट पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है एक ऑपरेटर के साथ। सो फ्लैटन एक तरह से ऑपरेटर है। ऑपरेटर क्या करते हैं, ऑपरेटर की ज़रूरत हमें पड़ती है जब हम चैनल के अंदर जो भी डेटा है उसकी शेप को चेंज करना चाहें, उसको शेप ट्रांसफॉर्मेशन कह सकते हैं आप, ना कि उसका कंटेंट ट्रांसफॉर्मेशन। कंटेंट ट्रांसफॉर्मेशन के लिए आप प्रोसेसेस यूज़ करेंगे, लेकिन शेप ट्रांसफॉर्मेशन के लिए आप ऑपरेटर्स यूज़ करेंगे चैनल पर। आ, अगर आप इस pipelines को अब रन करें, तो आप नीचे जाके वापस Nextflow रन कर सकते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं कि अगर मैं थोड़ा सा ऊपर जाऊँ, गिटपॉड ने वो पार्ट रिमूव कर दिया है, तो मैं फिर से रन कर रहा हूँ ताकि हम फिर से फ्रेश एग्जीक्यूशन देख सकें। तो इस बार आप देख सकते हैं कि जो ओरिजिनल स्क्रिप्ट है उसमें हेलो और वर्ल्ड प्रिंट होता है, लेकिन वो प्रिंट होता है कैपिटल लेटर्स में। तो हम क्या करते हैं, जो स्प्लिट लेटर्स है, हम हर एक लेट उस जो इनपुट स्ट्रिंग है उसके हर एक कैरेक्टर को स्प्लिट करते हैं और छः छः के ग्रुप में, छः कैरेक्टर्स के ग्रुप में स्प्लिट करते हैं, और जो भी चंक बना उसे हम कैपिटलाइज करते हैं और एंड में उसे प्रिंट कर देते हैं। तो अभी आपने देखा कि हमने आ, एक स्ट्रिंग ली थी, उसे स्प्लिट करा, उसके बाद उसका जो भी आउटपुट आया था, जो भी आउटपुट आया इस प्रोसेस का, उसे हमने एक चैनल में भेजा और उस चैनल में हमने डेटा की शेप को थोड़ी एक तरह से मसाज कह सकते हैं आप, डेटा की शेप की थोड़ी मसाज करी ताकि वो शेप एक फ्लैटन शेप हो। हम इस बारे में और बात करेंगे आगे, लेकिन अभी के लिए ये एक छोटा सा इंट्रोडक्शन है, तो हम आगे बढ़ सकते हैं। इसके साथ अगर हम इस स्क्रिप्ट स्क्रिप्ट को एग्जीक्यूट करा था तो हम देख सकते हैं एंड में रिजल्ट। तो अगर आप Nextflow एग्जीक्यूशन का रिजल्ट स्क्रीन पे प्रिंट कराना चाहते हैं तो आप ये व्यू ऑपरेटर, ये भी एक ऑपरेटर है, तो आप व्यू ऑपरेटर का यूज़ कर सकते हैं।
नहीं तो अगर आप इसे कमेंट आउट कर देंगे तो सारा ऑपरेशन होगा, एंड में बस आपको आ, ये हेलो वर्ल्ड प्रिंट नहीं होगा। लेकिन इसके साथ मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ कि अगर आप हमारी वेबसाइट पे देखें, ट्रेनिंग मटेरियल में देखें, तो जैसे ही आप Nextflow कोड और हेलो स्क्रिप्ट में आते हैं तो यहाँ पे आपको ये प्लस साइंस मिलेंगे। प्लस साइंस पे अगर आप क्लिक करेंगे तो आपको कॉन्टेक्स्ट मिलेगा कि इसका मतलब क्या है, और इस कॉन्टेक्स्ट को यूज़ करके आप हर एक एस्पेक्ट पे जो मैंने कवर करा है उसे आप उस उसके ऊपर आप बहुत आ, उसके ऊपर आप दूसरा कॉन्टेक्स्ट ले सकते हैं, उसकी मोर इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। तो ये जो प्लस साइंस है, ये जो ट्रेनिंग मटेरियल है, हमने अपनी पूरी कोशिश करी है कि हम बहुत अच्छे से डिज़ाइन करें ताकि लोग इसे यूज़ कर सकें। आ, अब हम बात करते हैं Nextflow को फिर इस pipeline को बेसिकली ये जो हेलो स्क्रिप्ट है ये भी एक pipeline है, pipeline या workflow. तो अगर आप इसे फिर से रन करें, देखते हैं कि इस बार रिजल्ट सेम आता है कि नहीं आता। मैं ये इधर मूव कर देता हूँ ताकि हमारी स्क्रीन क्लियर हो। पहले आया था हेलो वर्ल्ड, इस बार भी हेलो वर्ल्ड प्रिंट हुआ है। अब क्या होगा अगर मैं इसे फिर से एग्जीक्यूट करूं? अभी भी हेलो वर्ल्ड आता है, लेकिन अब अगर मैं इसमें एक कुछ और वर्ड्स ऐड कर दूं, जैसे आ, नमस्ते, ये हमारा तीसरा वर्ड हो गया। अगर मैं इसे ऐड करता हूं तो हमारी एक्सपेक्टेशन ये है कि हेलो वर्ल्ड और फिर नमस्ते प्रिंट होना चाहिए। आइए देखते हैं कि ये एक्सपेक्टेशन वैलिड है कि नहीं। एक्सपेक्टेशन वैलिड नहीं है क्योंकि पहली बात नमस्ते छः लेटर से बड़ा है तो इसलिए वो डिवाइड कर दिया गया। आ, हम्म, चलिए मेरा नाम यूज़ कर लेते हैं अभी। और छः लेटर से छोड़ा छोटा है तो तीन का आ, तो तीन चंक्स बनेंगे खाली। फिर हम देखते हैं उन चंक्स का ऑर्डर। अब आप देख सकते हैं कि अभी पहले प्रिंट हुआ, फिर हेलो, फिर वर्ल्ड। अगर मैं इसे फिर से रन करूं तो ऑर्डर कुछ और आ सकता है। तो आप शायद सोच रहे होंगे कि Nextflow में अभी तक हमने reproducibility की बात करी है, लेकिन ऑर्डर अलग क्यों आ रहा है? तो ये बहुत वैलिड क्वेश्चन है और ये इसका आंसर एक इंटरेस्टिंग आंसर है। तो याद है आपको कि हमने डेटा फ्लो प्रोग्रामिंग मॉडल की बात करी थी, जो Nextflow की सॉफ्टवेयर फाउंडेशन है। तो उस मॉडल के अकॉर्डिंग अगर टास्क वन और या एक प्रोसेस दूसरे प्रोसेस से इंडिपेंडेंट है, जैसे आप यहाँ देख सकते हैं इस डॉक्यूमेंटेशन में अगर हम ऊपर जाएं तो एक प्रोसेस दूसरे प्रोसेस से अगर इंडिपेंडेंट है तो वो तीनों साथ में रन होंगे। इस केस में तीनों साथ में रन हो रहे थे, लेकिन उनमें से कोई भी पहले फिनिश हो सकता है है ना। ये आपके इंफ्रास्ट्रक्चर पर डिपेंड करता है कि आपका सीपीयू उस टाइम पे किस प्रोसेस को ज़्यादा प्रायोरिटी दे रहा है और वो प्रोसेस कंप्लीट होता है। लेकिन अगर एक प्रोसेस के अन-, अ, की कोई डिपेंडेंसी नहीं है दूसरे प्रोसेस पे, या फिर एक प्रोसेस से जनरेटेड टास्क की कोई डिपेंडेंसी नहीं है, अ, तो वो पे कभी भी कंप्लीट होके अपना रिजल्ट अपने नेक्स्ट चैनल में बढ़ा सकता है। तो इसको आप अगर समझना चाहे तो ऐसे समझ सकते हैं कि आपने तीन, अ, तीन वर्ड्स भेजे इस पाइपलाइन, अ, इस, इस पाइपलाइन को, अ, तीन वर्ड्स को यूज़ करके इस पाइपलाइन को ट्रिगर करा, और जैसे ही आपने ट्रिगर करा तो पाइपलाइन का ऑब्जेक्टिव है कि हर एक इस हर एक वर्ड को वो कैपिटलाइज करेगा और प्रिंट करेगा। हमने ज्वाइन नहीं करा अभी क्योंकि वो हम हमने प्रोसेस इंप्लीमेंट नहीं करा। बस दो ही प्रोसेस हैं, स्प्लिट करे और उनको अपर केस में कन्वर्ट करे। तो बस ये वही काम करता है, तीन लेटर्स में, तीन वर्ड्स में स्प्लिट करा, मैक्सिमम लिमिट सिक्स कैरेक्टर्स, और उसे प्रिंट कर दिया। इस, इस बार आप ये देख सकते हैं कि इस बार वर्ल्ड वाला जो टास्क था वो पहले कंप्लीट हुआ, लेकिन जो है, पिछली बार है, अभी वाला जो टास्क था वो पहले वो पहले कंप्लीट हुआ था। तो आपको ये जो reproducibility है ये आपके अभी भी गारंटीड है, लेकिन आपको ये समझना होगा कि अगर टास्क के बीच में कोई डिपेंडेंसी नहीं है तो ऑर्डर ऑफ कंप्लीशन डिफरेंट हो सकता है। लेकिन Nextflow आपको ये गारंटी देता है कि अगर आपने फॉर एग्जांपल कोई डिपेंडेंसीज बनाई हैं तो हर एक डिपेंडेंसी ऑनर्ड हो। आ, इसके साथ हम आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पार्ट कवर करते हैं जो कि है रिज्यूमेबिलिटी का। तो इस बार अगर हम इस पाइपलाइन को रिज्यूम करें, क्योंकि हमने पहले ही मॉडिफाई कर दिया, लेकिन एक बार और मॉडिफाई कर सकते हैं। चलो हेलो अभी कह देते हैं, और उसके बाद बैंक एक्सक्लेमेशन मार्क। अब मैं इस पाइपलाइन को फिर से रन करता हूँ और रिज्यूम के साथ रन करता हूँ, तो देखते हैं कि क्या होगा। आपको याद है हमने बात करी थी री एंट्रेंसी की Nextflow pipelines में, तो उसमें हमने ये देखा था कि Nextflow pipelines जो होती हैं वो अगर आपने स्टार्ट करा उसके बाद कोई भी किसी भी वजह से फेलियर होता है तो पहले का करा हुआ काम वो ना भूल के उसे रीयूज़ कर सकती है। तो ये Nextflow का एक फीचर है। अब आप यहाँ देख रहे हैं कि हमने मैंने ये प्रोसेस में चेंज करा। अब अगर मैं इसे फिर आ, आ, मेरे को लगता है मैंने क्या मैंने पहले ही रिज्यूम ऐड कर दिया था, लेकिन इस बार अगर मैं चलो फिर से रिज्यूम ऐड कर देते हैं, आ, और इसमें मैंने स्क्रिप्ट में अभी कोई चेंज नहीं करा। तो आप ये देख सकते हैं कि कुछ प्रोसेसेस, इस बार कोई भी प्रोसेस फिर से रीरन नहीं हुआ, इस बार बस Nextflow ने कैश्ड प्रोसेस यूज़ करा है। तो Nextflow का ये मैजिक है कि वो पहले की मेमोरी रखता है। अगर आपने कुछ जैसे वर्क डायरेक्टरी हमने अभी देखी थी उसे डिलीट ना करें। तो उसे पहले की मेमोरी है कि यार ये वाला जो इनपुट है इस टास्क के साथ मैंने पहले एग्जीक्यूट करा हुआ है, तो वो Nextflow अपने हिस्ट्री में चेक करता है। अगर वो सेम फिंगरप्रिंट है उस टास्क का, एवरीथिंग इज सेम, तो Nextflow उस टास्क को फिर से एग्जीक्यूट नहीं करेगा, खाली कैश्ड वर्जन को यूज़ करेगा। तो इस बार हम देख सकते हैं कैश्ड यहाँ पे। आ, इसके साथ हम आगे बढ़ते हैं अपने आ, इस प्रोसेस में शायद हम इंट्रोड्यूस कर सकते हैं एक डिफरेंस। चलिए यहाँ पे हम लिख देते हैं जैसे हमारे स्क्रिप्ट में है वाई। अगर आप ये चेंज इम्प्लीमेंट करते हैं और इस बार आप इस बार हमने प्रोसेस चेंज करा है, पिछली बार हमने पैरामीटर चेंज करा था, है ना, इस बार हमने प्रोसेस चेंज करा है। तो अब देखते हैं कि अगर हम रिज्यूम करें तो क्या होगा। इस बार एक प्रोसेस कैश्ड था लेकिन बाकी दो प्रोसेसेस फिर से रन हुए। ये इसलिए हुआ क्योंकि जो कन्वर्ट अपर की जो मेन स्क्रिप्ट थी उसे हमने चेंज करा। तो इसका मतलब convert upper convert to upper के जो प्रीवियस प्रोसेसेस थे उनकी स्क्रिप्ट डिफरेंट थी, है ना। तो इस बार इस प्रोसेस का फिंगरप्रिंट चेंज हो गया, इसलिए Nextflow ने करेक्टली आइडेंटिफाई करा कि ये सेम प्रोसेस नहीं है, जबकि चाहे इसका नाम भी सेम हो लेकिन ये प्रोसेस अब कुछ अलग है इसके बारे में, इसलिए Nextflow ने इसे फिर से एग्जीक्यूट करा। तो Nextflow आपको ये एबिलिटीज़ देता है आउट ऑफ द बॉक्स, आपको कुछ एक्स्ट्रा इंप्लीमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। अब हम जल्दी से बात करते हैं Nextflow pipeline पैरामीटर्स की। आपको शायद याद हो, मैं इस चेंज को अंडू अंडू करने की ज़रूरत नहीं, हम कंटिन्यू कर सकते हैं। आपको शायद याद हो कि हमने स्टार्ट करा था ये स्क्रिप्ट को पैरामीटर्स की आ, को इंट्रोड्यूस करते हुए। अब अगर मैं एक कस्टम पैरामीटर देना चाहूँ, जैसे मैं यहाँ देना चाहूँ nextflow run hello dot N F, और यहाँ मैं देना चाहूँ, यहाँ पे पैराम्स लिखने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे मैं सीधे डबल माइनस को यूज़ करके ग्रीटिंग एग्जैक्ट होना चाहिए, ग्रीटिंग नमस्ते, इस बार नमस्कार यूज़ करते हैं। अगर मैं नमस्कार करता हूँ, नमस्कार वैल्यू पास करता हूँ ग्रीटिंग पैरामीटर को, तो आइडियली वो क्या होना चाहिए, छः कैरेक्टर्स में डिवाइड होगा।
और ये छः कैरेक्टर्स में डिवाइड हुआ और जो दूसरा कैरेक्टर था वो ऑपोजिट में प्रिंट हुआ। तो हमें स्क्रिप्ट में चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। स्क्रिप्ट में आप क्या कर सकते हैं, डिफ़ॉल्ट वैल्यू डाल सकते हैं और उसके बाद जैसे ही अगर कोई पैरामीटर को कस्टमाइज़ करता है, Nextflow रिकॉग्नाइज करेगा और उसे एग्जीक्यूट करेगा। आ, अगर आप इस पूरे कॉन्सेप्ट को डैग के सेंस में समझना चाहते हैं तो मैं आपको यहाँ इस ट्यूटोरियल में दिखा सकता हूँ, जो हमारा ट्यूटोरियल मटेरियल है। इनपुट हमारा प्री पैराम्स डॉट ग्रीटिंग था। पहला चैनल वो था जिसमें हमने एक ग्रीटिंग्स, ये जो वैल्यू है पैरामीटर की, इसे हमने एक चैनल में डाला था, उसका नाम ग्रीटिंग अंडरस्कोर सी एच। फिर पहला प्रोसेस है जिसे हमने स्प्लिट करा, उस, उस प्रोसेस ने इस इनपुट को लिया और एक टास्क बना दिया। आप यहाँ देख रहे हैं ये ब्लू पार्ट में वो टास्क है। उसके बाद आउटपुट जो भी आया वो दो तरह, दो आउट, उसके आउटपुट दो आउटपुट थे असल में, क्योंकि दो चंक बन गए इस वर्ड के, हेलो और वर्ल्ड। अब वो दोनों चंक जो हैं वो अल, एक और चैनल में हमने भेजा जिसका नाम है letters underscore C H dot flatten, और हमने दूसरे प्रोसेस को भेजा है जिसका नाम है कन्वर्ट टू अपर। जैसे ही हमने इस प्रोसेस में भेजा, अब देख रहे हैं कि क्योंकि दो डिफरेंट डेटा इनपुट थे हमारे, तो कन्वर्ट टू अपर प्रोसेस ने दो टास्क बना दिए, पहला टास्क और दूसरा टास्क, और जो उन दोनों टास्क का आउटपुट आया वो हमने एंड में प्रिंट करा दिया स्क्रीन पर। तो ये ऐसे करके आप अपनी स्क्रिप्ट को विजुलाइज कर सकते हैं, एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, और मैं हाईली रिकमेंड करता हूँ कि आप इस सेक्शन को अच्छे से समझें आगे बढ़ने से पहले। तो आप अपने स्क्रिप्ट्स में कुछ ट्राई कर सकते हैं नया प्रोसेस ऐड करने के लिए, या फिर नाम बदलने के लिए, बदलने बदलने के बाद फिर से स्क्रिप्ट रन कर सकते हैं, और उसके बाद आप अपना ये स्क्रिप्ट का कंटेंट चेंज कर सकते हैं। तो ऐसे करके आप थोड़ा एक्सपीरियंस गेन कर सकते हैं। उसके बाद हम एक प्रॉपर RNA-seq pipeline पे काम करेंगे जिसमें हम इन टॉपिक्स को फिर से टच करेंगे थोड़ी ज़्यादा डेप्थ में। जैसे कि हमने पिछले वीडियोस में देखा कि Nextflow के बिल्डिंग ब्लॉक्स क्या हैं, सॉफ्टवेयर पर्सपेक्टिव से या फिर जो Nextflow लैंग्वेज है उसके पर्सपेक्टिव से। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम एक सिंपल RNA-seq pipeline बनाएंगे। ये nf-core RNA-seq pipeline नहीं है, वो फुल फ्लेज pipeline है। जो हम pipeline बनाएंगे वो एक टॉय RNA-seq है। और इससे पहले कि हम आगे बढ़े, मैं बता देना चाहता हूँ कि अगर आप, आपके पास RNA-seq का कोई एक्सपीरियंस है या नहीं है, तो उससे कोई इस ट्यूटोरियल में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि हम बायोलॉजिकल बायोलॉजिकल इंटरप्रिटेशन नहीं करेंगे। हमारा टास्क ये है कि हमें कुछ टूल्स हैं कमांड लाइन के, उन्हें हमें एक वर्क फ्लो में स्टिच अप करना है, और साथ में एक बेसिकली एक स्क्रिप्ट को डेवलप करना है जो कि हम स्टेप बाय स्टेप में मैनर से करेंगे। आ, तो अगर आपको RNA-seq के साथ कंफर्ट है, नहीं है, तो आपको उसमें कोई दिक्कत, कोई चिंता करने की बात नहीं है। ट्रेनिंग में, ट्रेनिंग जो मटेरियल है उसमें हम कवर करेंगे basic training and simple RNA-seq pipeline. तो आप हमारे साथ फॉलो कर सकते हैं। मैं अब एक कोड पैड खोलूँगा और कोड पैड खोलने के साथ असल में मैं ट्राई करता हूँ कि मैं इस इधर ला पाऊँ। हाँ, जैसे कि कोड पैड खोलने के बाद हम ये देख सकते हैं कि हमारे पास कौन-कौन सी स्क्रिप्ट्स हैं जो गिटपॉड एनवायरनमेंट हमने सेलेक्ट करा है। अगर आप लोकल एनवायरनमेंट में फॉलो कर रहे हैं तो आपके पास आ, और आपने एन एफ ट्रेनिंग मटेरियल को डाउनलोड करा है या क्लोन करा है तो आपके पास सेम स्क्रिप्ट्स होनी चाहिए। आ, आप जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं कि एक डेटा फोल्डर है जिसे हम यूज़ करेंगे अपनी स्क्रिप्ट्स को डेवलप करने में, और यहाँ पे सात स्क्रिप्ट फाइल्स हैं Nextflow की, जिनमें हम स्टेप बाय स्टेप ऐड करेंगे कंटेंट को और क-, स-, अ, कोशिश करेंगे कि हम हर एक स्टेप में अ, नए कॉन्सेप्ट्स को इंट्रोड्यूस करें। और जैसे आप देख रहे हैं स्क्रिप्ट वन में हमने पैरामीटर्स इंक्लूड करे हैं और प्रिंट करा है कुछ। स्क्रिप्ट टू में हम उस कॉन्सेप्ट पे बिल्ड करेंगे। तो अगर आपको, आ, आपको देखना है कि फ्यूचर में कैसे सारी चीज़ें दिखेंगी तो आप आगे स्क्रिप्ट्स में आ, आप एक जल्दी जल्दी से नज़र डाल सकते हैं। आ, इसके साथ हम स्टार्ट करते हैं स्क्रिप्ट नंबर वन। तो मैं एक तरफ से अपना ब्राउज़र खोलना चाहता हूँ, दूसरी इस तरफ, हाँ, और ये साइड में बंद कर देता हूँ। अब परफेक्ट। इस स्क्रिप्ट में और इस सेक्शन में हम फोकस करेंगे, इस सेक्शन का नंबर है 3.1। आ, हम इस सेक्शन में फोकस करेंगे pipeline पैरामीटर्स में। शायद आपको याद हो कि हमने पिछले जो hello dot N F pipeline थी उसमें एक ही पैरामीटर यूज़ करा था जिसका नाम है ग्रीटिंग। आ, लेकिन इस pipeline में हम चाहते हैं कि हम यूज़र्स को और एबिलिटी दें ताकि वो पैरामीटर्स पास करके pipeline का बिहेवियर कंट्रोल कर सकें। तो ये एक वजह है कि आप, आ, आप ज़्यादा पैरामीटर्स देना चाहेंगे या नहीं देना चाहेंगे अपने यूज़र्स को, या आपकी डिज़ाइन चॉइस पे डिपेंड करता है। लेकिन पैरामीटर्स यूज़र्स के पर्सपेक्टिव से बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है। अब अगर आप देखना चाहें तो लाइन नंबर वन में params.reads आप ये देख रहे हैं कि जो सिंटैक्स हाईलाइटिंग है वो अलग है प्रोजेक्ट dir के लिए और डेटा जीगैल गट एक्सेट्रा के लिए अलग है। तो इसे हम कहते हैं स्ट्रिंग इंटरपोलेशन। तो Nextflow में कुछ वेरिएबल्स या कुछ कह सकते हो आप कीवर्ड्स ऐसे हैं जो कि Nextflow को पहले से नॉलेज है, आपको डिक्लेयर करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे यहाँ पे हम देख सकते हैं प्रोजेक्ट dir, हमने कहीं पे भी प्रोजेक्ट dir को इंट्रोड्यूस नहीं करा, कहीं पे भी वैल्यू डिक्लेयर नहीं करी, लेकिन जैसे ही Nextflow pipeline रन होती है, Nextflow अपने आप प्रोजेक्ट dir की वैल्यू सेट करता है। जनरली ये एक, आ, जैसे हम इस ट्रेनिंग मटेरियल के दौरान आ, अगर हम Nextflow रन कुछ भी करेंगे इस फोल्डर में, जो कि है पीडब्ल्यूडी, देखते हैं कौन सा फोल्डर है, workspace gitpod NF training में, तो प्रोजेक्ट dir की वैल्यू अप, वैल्यू अपने आप प्रोजेक्ट अपने आप इस लोकेशन पे रिजॉल्व हो जाएगी। अगर आप कंफर्म करना चाहें ये बात तो आप कैसे कर सकते हैं, प्रिंट ln, आप यहाँ देख सकते हैं प्रोजेक्ट dir, और क्योंकि हम बस अभी कंफर्म करना चाहते हैं तो हम पहले कुछ चीज़ों को कमेंट कर देते हैं। तो जैसे अब मैं यूज इस बार मैं यूज़ करूँगा मल्टी लाइन कमेंट का। पिछले हम पिछली बार हमने यूज़ करा था सिंगल लाइन कमेंट का, जो कि ऐसे होता है डबल फॉरवर्ड स्लैश। तो अब अगर आप इसे इस स्क्रिप्ट को रन करें, इस स्क्रिप्ट को रन करने के लिए हमें सिंपल Nextflow कमांड टाइप करनी है, nextflow run script one, enter करते हैं और जैसे ही ये स्क्रिप्ट रन होगी वैसे ही हमें इस वेरिएबल की वैल्यू, इस इम्प्लिसिट वेरिएबल की वैल्यू पता चल जाएगी। तो यहाँ पे ये अपने आप रिजॉल्व हुआ workspace gitpod nf training पे। और अगर आप वापस प्रीवियस स्टेट को रिस्टोर करना चाहें इस कोड की, तो आप इन्हें कमेंट हटा सकते हैं। और अगर आप इस बार इम्प्लीमेंट करें, इस बार सेम स्क्रिप्ट को रन करें, तो आप देख सकते हैं कि इस बार हमारा जो रीड्स की वैल्यू है वो पूरी तरह से ये पार्ट रिजॉल्व हो, होने के बाद आएगी। तो या अगर आप यहाँ देखें reads workspace gitpod nf training data ggal cut, हमने रीड्स पहले इंट्रोड्यूस सॉरी हमने प्रिंट ln पहले इंट्रोड्यूस नहीं करा था, लेकिन अगर आपको थोड़ा बहुत प्रोग्रामिंग का एक्सपीरियंस है तो आप शायद जानते होंगे कि प्रिंट या प्रिंट ln या प्रिंट एन ये बहुत सारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में अवेलेबल है। और ये जो फीचर है Nextflow स्क्रिप्टिंग का, ये उसके ग्रूवी लेयर से आता है।
अगर आप Nextflow लेयर में चीज़ें चेक करना चाहें तो आप देख सकते हैं व्यू ऑपरेटर, और उसके अलावा भी कुछ ऑपरेटर्स हैं, हम आगे चल के उनके बारे में बात करेंगे, लेकिन अभी के लिए खाली पैरामीटर्स की बात करते हैं। तो अगर आप इस पैरामीटर को रन टाइम के, रन टाइम या फिर एग्जीक्यूशन के टाइम पर ओवरराइड करना चाहें तो आप कैसे कर सकते हैं। जैसे इस बार अगर मैं इस स्क्रिप्ट को रन करूँगा, मैं ये ऐड कर दूँगा रीड्स, और मैं यहाँ कह सकता हूँ जैसे हम हैं यहाँ पे, मैं इस बार रिलेटिव पाथ दे सकता हूँ और मैं कह सकता हूँ डेटा जी गैल, और शायद देखते हैं डेटा क्या क्या है हमारे पास। डेटा जी गैल, अगर मैं रीड्स की तरफ बढ़ता हूँ, क्योंकि हम अभी कोई प्रोसेस रन नहीं कर रहे तो हमें, हम कुछ भी वैल्यू दे सकते हैं असल में। आ, इस बार लिवर ट्राई करते हैं, क्योंकि हम प्रोसेस नहीं रन कर रहे, ना कोई हमारे पास चैनल है अभी, ना ऑपरेटर है, हम बस पैरामीटर्स को स्टडी कर रहे हैं अभी के लिए। तो मैं एक लिवर फास्ट क्यू फाइल्स का एग्जांपल लेके आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ सकता हूँ। तो अब हम इसे यहाँ पे रन करेंगे। इस बार रीड्स ये वाली लाइन जो है ये प्रिंट होगी, ये रिजॉल्व करेगा पहले Nextflow, उसके बाद प्रिंट करेगा स्क्रीन पे यहाँ पे। अब आप देख सकते हैं कि जो रिजॉल्व वैल्यू आई वो है एग्जैक्टली जो मैंने दी थी। तो जो आपके यूजर्स हैं आप उन्हें ये फ्रीडम दे सकते हैं पैरामीटर्स के थ्रू कि वो कुछ भी वैल्यू सेलेक्ट कर सकें या प्रोवाइड कर सकें जब वो pipeline को रन करें। आ, ये बात मैं हाईलाइट करना चाहता हूँ साथ में कि हर एक सेक्शन के साथ यहाँ पे हमने एक एक्सरसाइज, एक्सरसाइज का सब सेक्शन ऐड करा है, जिसमें आप जो है अपना पैरामीटर्स ऐड कर सकते हैं और रिमूव कर सकते हैं। और जैसे इस एग्जांपल में, इस एक्सरसाइज में आपका टास्क है एक और पैरामीटर को ऐड करना है और उसके साथ देखना है कि उसका डिफ़ॉल्ट आउटपुट डायरेक्टरी का पाथ क्या होना चाहिए। तो मैं आपको ये ये इस वाले एग्जांपल में इस वाले एक्सरसाइज का आइडिया दे सकता हूँ। जैसे आप देखना चाहें आउट डी I R, ये एक नया पैरामीटर बना दिया आपने और आप यहाँ पे कहेंगे प्रोजेक्ट डी I R और माई रिजल्ट्स। तो ऐसे करके आप अपना एक्सरसाइज कंप्लीट कर सकते हैं। आप इसे रन करेंगे तो शायद आप इससे व्यू भी करना चाहें, ऐसे आ, इसको प्रिंट कराना चाहें स्क्रीन पर, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आउट डी I R और इसे रिप्लेस करेंगे आउट डी I R. तो ये एक्सरसाइज मैंने आपके लिए अभी सॉल्व करी, लेकिन मेरी रिकमेंडेशन है कि आप बाकी एक्सरसाइजेस को खुद करें, इन वीडियोस को पॉज करें और इन एक्सरसाइजेस को करने के बाद ही आगे बढ़ें, क्योंकि ये जो एक्सरसाइजेज हमने बहुत ध्यान से डिज़ाइन करी हैं ताकि आप आ, आप जो भी हम कॉन्सेप्ट्स बाद में डिस्कस करेंगे, इंट्रोड्यूस करेंगे, तो आप आपको इन इन एक्सरसाइजेस के थ्रू तब तब आसानी से आप उन कॉन्सेप्ट को समझ सकते हो। तो हमने साथ में यहाँ पे रिजल्ट्स भी रखे हैं, जैसे आप इस पहली एक्सरसाइज का रिजल्ट देखना चाहें तो रिजल्ट ये रहा, और आप इसे वापस हाइड करना चाहें तो कर सकते हैं। इसके साथ हम आगे बढ़ते हैं अपनी दूसरी स्क्रिप्ट में, जिसका गोल है हमारा ट्रांसक्रिप्टोम इंडेक्स फाइल को क्रिएट करना। तो अब हम जैसे दूसरे सेक्शन में आ गए 3.2 में आ गए, अब हम दूसरी स्क्रिप्ट को ओपन कर सकते हैं, यहाँ पे स्क्रिप्ट 2। जैसे ही हमने ओपन करा, हम देख सकते हैं कि पहले का जो जो पहले की स्क्रिप्ट थी और जो एक्सरसाइजेस थी वो भी इसमें हमने कवर करी हैं। तो आपके पास एक तरह से विजिबिलिटी है कि हम आगे कैसे बढ़ रहे हैं। इसके साथ मैं ये हाईलाइट करना चाहता हूँ कि हमारा अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि पहले से पहली स्क्रिप्ट से डिफरेंट क्या है। एक ये पैरामीटर है नया, एक ये लॉग इन्फो कमांड है यहाँ पे, जिसे आप यूज़ कर सकते हैं फॉर्मेटेड वैल्यू को प्रिंट कराने के लिए स्क्रीन पर। अभी तक Nextflow ऑटोमेटिकली डिज़ाइन कर रहा था कि वो डिसाइड कर रहा था कि वो किस हिसाब से प्रिंट करे स्क्रीन पर, लेकिन अगर आप खुद Nextflow को ओवरराइड करके बताना चाहते हैं कि नहीं हमेशा ऐसे ही प्रिंट करना है, तो आप वो भी कर सकते हैं। चलिए ट्राई करते हैं प्रिंट करने का। और प्रिंट करने से पहले इस पूरे कोड को हम आ, एक बार कमेंट कर देते हैं। जो एक्चुअल वर्कफ्लो का कोड है, जैसे प्रोसेस हो गया या फिर चैनल की बात हो गई, वर्कफ्लो की बात हो गई, या फिर असल में हम एक और चीज़ देख सकते हैं, जैसे अगर आप ये पूरा सेलेक्ट करें एरिया और उसके बाद कमांड स्लैश दबाएं, तो आपके लिए गिटपॉड या विजुअल स्टूडियो कोड खुद ही कमेंट कर सकता है। हम बाद में इसे अनकमेंट करेंगे, लेकिन अभी के लिए हम इस स्क्रिप्ट को रन करके देखते हैं। जैसे कि हम देख रहे हैं कि इस बार आपका जो आउटपुट है और जो स्क्रिप्ट का आउटपुट है वो फॉर्मेटेड आउटपुट है, तो आप अपने हिसाब से आ, अपने इन रिजल्ट्स को देख सकते हैं कि आप यूज़र को क्या इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं। शायद ही आपने पहले देखा होगा nf-core pipelines में, क्योंकि जब आप nf-core pipeline को रन करेंगे तो वो आपको बताता है कि यूज़र ने कौन-कौन से पैरामीटर्स चेंज करे, यूज़र ने आ, कौन से प्लेटफॉर्म पे पाइपलाइन को रन करा, और, आ, और भी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आपको मिलती है। तो यही मेन ट्रिक है जिसको यूज़ करके nf-core वो nf-core community वो फीचर इम्प्लीमेंट करता है। आ, अब हम बात करते हैं इस प्रोसेस, प्रोसेस की। जैसे आप, हमारा गोल है ट्रांसक्रिप्टोम इंडेक्स फाइल को जनरेट करने का, और आपको मैं ये बता सकता हूँ कि अगर आपको एक रफ आइडिया लेना है कि ओवरऑल वर्कफ्लो में क्या हो रहा है तो आप जनरली सारे प्रोसेसेस को फोल्ड करके खाली एक वर्कफ्लो पे फोकस करिए। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि इंडेक्स नाम का एक प्रोसेस होगा। जनरली प्रोसेसेस का जो नाम है वो हम कैपिटल लेटर्स में लिखते हैं, लेकिन ऐसी कोई Nextflow की तरफ से रिक्वायरमेंट नहीं है, ये बस एक बेस्ट प्रैक्टिस है तो और हाईली रिकमेंडेड है। तो आप इंडेक्स नाम के प्रोसेस में ये परा, आ, एक पैरामीटर को सेंड कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये हो गया कि जो इंडेक्स का इंडेक्स प्रोसेस का आउटपुट है और या इनपुट है वो हमेशा चैनल होगा। एक प्रोसेस दूसरे प्रोसेस से खाली चैनल के थ्रू बात कर सकता है। तो अगर आपको डेटा एक प्रोसेस से दूसरे प्रोसेस पे भेजना है तो डेटा को पहले चैनल में डालना होगा, चैनल के बाद चैनल के थ्रू आप उसे दूसरे प्रोसेस तक ले जा सकते हैं। तो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि इंडेक्स का जो आउटपुट डेटा होगा या जो आउटपुट चैनल है उसे हमने एक नाम दिया जिसका नाम है इंडेक्स सी एच। अगर हम इस pipelines को रन करके देखें इसका बिहेवियर, तो देखते हैं कि क्या होगा ओवरऑल। करेक्ट, तो इस pipelines ने अभी हमसे कंप्लेन करी कि कुछ गड़बड़ हो रही है यहाँ पे। अब अगर हम गड़बड़ देखना चाहें तो हमें इस एरर मैसेज को देखना होगा, पहले समझना होगा। एरर मैसेजेस एक तरह एक तरह से थोड़ा फनी टॉपिक है, क्योंकि हमारी टेंडेंसी ये है, हर एक की टेंडेंसी या मैं कह सकता हूँ ज़्यादातर लोगों की टेंडेंसी ये है कि जैसे ही प्रिंट स्क्रीन में कुछ रेड प्रिंट होता है तो पैनिक हो जाता है। लेकिन अगर आप थोड़ा सा इस पे ध्यान दें कि रेड जो एरिया है वो किस हिसाब से प्रिंट हो रही हैं चीज़ें, तो ये आपको ट्रबल शूटिंग में हेल्प कर सकता है। आ, जैसे अगर Nextflow को यहाँ पे Nextflow पूरी कोशिश करता है कि वो आपको इंफॉर्मेटिव एरर मैसेजेस दे, लेकिन कुछ एरियाज ऐसी हैं जहाँ पे आपको एरर मैसेजेस, जैसे आपके जावा में कोई प्रॉब्लम है तो आपका एरर मैसेज ऐसा नहीं दिखेगा, अलग तरीके से दिखेगा। लेकिन ये अगर आपके पास इस तरह से एरर मैसेज आता है जैसे error executing, command executed, command exit status, तो ये एरर मैसेज जो है डिफरेंट सेक्शंस में डिवाइडेड है, तो ये आपकी हेल्प कर सकता है डायरेक्ट। हमारे लिए सबसे रेलेवेंट चीज़ है कमांड एरर और वर्क डायरेक्टरी। तो हम ये देख सकते हैं कमांड एक्चुअल क्या था, सैल्मन कमांड नॉट फाउंड। इसका मतलब यह है कि जो भी हमने एनवायरनमेंट यूज़ करा हमारे एनवायरनमेंट में सैल्मन प्रेजेंट नहीं है। तो हम देखते हैं एक बार टाइप करके सैल्मन, Exactly exactly, तो हमें सेम एरर मैसेज यहाँ पे हम रिप्रोड्यूस कर सकते हैं। तो आपका पहला गोल ये होना चाहिए कि minimise and reproduce the error. तो मिनिमल रिप्रोड्यूसिबल एग्जाम्पल आपका बेस्ट फ्रेंड है जब भी आप ट्रबल शूटिंग करना चाहें। तो प्रॉब्लम ये है कि इस कंप्यूटर में या जो गिटपॉड में हमने कंप्यूटर डिप्लॉय करा है, जो कंप्यूटर गिटपॉड ने हमें दिया है, उसमें सैलमन इंस्टॉल्ड नहीं है। तो हम क्या करेंगे, हम ठीक है, हमारे पास कुछ ऑप्शंस हैं यहाँ पे। हम या तो कॉन्डा के थ्रू इंस्टॉल कर सकते हैं, लेकिन कॉन्डा के थ्रू तभी कर सकते हैं इंस्टॉल जब कॉन्डा इंस्टॉल्ड हो और सेटअप हो। उसके अलावा अगर डॉकर इंस्टॉल्ड है, हम देखते हैं कि डॉकर इंस्टॉल्ड है क्या, Docker dash V Docker installed है, तो शायद हम डायरेक्टली डॉकर का यूज़ कर सकें। इस स्टेज पे हमें बस Nextflow को ये बोलना है कि Nextflow आप डॉकर को इनेबल कर दो, क्योंकि अगर आप आ, अपने एक्सप्लोरर पे जाके वापस nextflow डॉट कॉन्फ़िग को देखेंगे, आ, इस फाइल में आप ये देख सकते हैं कि प्रोसेस कंटेनर डिफाइंड है और ये डॉकर का एक रन टाइम का ऑप्शन है। अभी हमें इसको समझने की ज़रूरत नहीं, लेकिन ओवरव्यू ये है कि ये आपका परमिशंस के ऊपर है, लिनक्स परमिशन फाइल परमिशंस के बेस पे है। आप अगर प्रोसेस डॉट कंटेनर को आपने यहाँ डिफाइन करा, आप असल में वहाँ अपने प्रोसेस के साथ भी डिफाइन कर सकते हैं। चलिए वो करके देखते हैं, उसके बाद हम यहाँ वापस आएंगे। अगर मैं यहाँ डिफाइन करता हूँ और मेरे को प्रोसेस यहाँ से हटाना होगा क्योंकि मैं पहले से स्कोप में हूँ, और ये इक्वल टू साइन हटाना होगा यहाँ पे क्योंकि सिंटैक्स थोड़ा सा अलग है कॉन्फ़िग फाइल में और जो मेन स्क्रिप्ट है उसमें। आ, ये ये लाइन इक्विवेलेंट है लाइन नंबर वन के यहाँ पे। तो अगर मुझे डॉकर को इनेबल करना है तो मैं कैसे कर सकता हूँ, यहाँ पे मैं टाइप करूँगा डॉकर इनेबल ट्रू, और अब हम Nextflow को सेम स्क्रिप्ट को रन करेंगे, देख सकते हैं कि कैसे होता है। इस बार हमारे पास कोई एरर मैसेज नहीं आया, हमने खाली डॉकर को इनेबल करा। इसका मतलब यह है कि जैसे ही हमने डॉकर को इनेबल करा नेक्स्ट, और ऐसे भी कह सकते हैं हमने Nextflow को बोला कि डॉकर हमारे सिस्टम में इंस्टॉल्ड है, उसका यूज़ करो। तो Nextflow ने डॉकर से बात करी, डॉकर ने रेलेवेंट कंटेनर डाउनलोड करा जो कि उसे Nextflow से पता चला कि कौन सा कंटेनर डाउनलोड करना है, और उसके बाद नेक्स्ट डॉकर ने कंट्रोल को वापस Nextflow के पास भेज दिया और Nextflow ने बोला ओके अब मेरे पास डॉकर कंटेनर है, अब मैं इससे यूज़ करूँगा इस प्रोसेस को एग्जीक्यूट करने में। इस वजह से हमारे पास इस बार कोई एरर मैसेज नहीं आया। तो अगर मैं जो हमारी जो हमने चेंज इंट्रोड्यूस करा है उसे मैं अंडू करना चाहूँ, जैसे ये चीज़ मैं यहाँ से हटा के, क्योंकि आप प्रोसेस का लॉजिक, अपने pipeline का लॉजिक और जो डॉकर या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर का लॉजिक है उसे आप सेपरेट रखना चाहेंगे, ताकि कल को अगर दूसरा डॉकर कंटेनर यूज़ करना है तो आपको pipeline का लॉजिक चेंज करने की ज़रूरत ना पड़े। इस वजह से आपके लिए ये मैं रेकमेंड करना चाहूँगा कि आप कॉन्फ़िगरेशन फाइल में ये चेंजेस इंट्रोड्यूस करें, ना कि जो वर्कफ्लो स्क्रिप्ट है उसमें। अगर आप इस स्क्रिप्ट को फिर से रिज्यूम करें, फिर से एग्जीक्यूट करें रिज्यूम ऑप्शन के साथ, इस बार शायद आप रिकॉल कर सकें कि पहले हमने जब ये करा था तब हमारे पास, तब Nextflow ने खाली कैश प्रोसेस को यूज़ करा था, ना कि फिर से रन करा था। तो इस बार भी Nextflow फिर से रन नहीं करेगा हमारे प्रोसेसेस को, इस बार उसने कैश प्रोसेस को यूज़ करा है। इस वजह से आ, आप अपने अपने जो प्री कंप्यूटेड टास्क हैं उनका रीयूज़ कर सकते हैं। और इस इसके साथ हम आगे बढ़ते हैं, हम प्रोसेस के कवर करते हैं। असल में ये जो इतना जो स्टेप है ये लॉजिकली बिल्कुल सिमिलर है जो हमने हेलो स्क्रिप्ट में कवर करा था। तो एक प्रोसेस है जिसका इनपुट सेक्शन है, आउटपुट सेक्शन है। टेक्निकली इसे हम कहते हैं डायरेक्टिव। तो इनपुट डायरेक्टिव, आउटपुट डायरेक्टिव और स्क्रिप्ट डायरेक्टिव। आप यहाँ पे अग जो भी इनपुट है स्क्रिप्ट डायरेक्टिव के अंदर इनपुट का यूज़ कर सकते हैं, जैसे हमने यहाँ करा। लेकिन आप यहाँ देख रहे हैं कि टास्क डॉट सी पी यूज़ हमने कहीं डिक्लेयर नहीं करा, लेकिन Nextflow अपने आप देखता है कि इस टास्क में कितने सी पी यूज़ एलोकेटेड हैं। इस बारे में हम और बात करेंगे, लेकिन आप अभी के लिए ये समझ सकते हैं कि ये एक और इम्प्लिसिट या प्रोसेस इम्प्लिसिट वेरिएबल है, जैसे कि हमने पहले देखा था workflow implicit variable project DIR। और इसी के साथ हम इस प्रोसेस का यूज़ करते हैं वर्कफ्लो में, ताकि index underscore C H is equal to index, और उसमें हमने पास करा ये वैल्यू, और जो भी आउटपुट आया उसे हमने इंडेक्स सी एच में, इंडेक्स चैनल में सेव कर दिया। इसके साथ हम सेक्शन 3.2 को कवर कर चुके हैं। मेरी रिकमेंडेशन है कि आप इस सेक्शन को हमारे ट्रेनिंग मटेरियल में पढ़ें और एक्सरसाइजेस को करने की कोशिश करें। आ, इसके साथ हम आगे बढ़ते हैं। हम हमारा गोल है रीड फाइल्स को बाय पेयर वाइज कलेक्ट करना। तो अगर आप अभी रीड्स को प्रिंट करके देखें, मे बी हम स्क्रिप्ट थ्री पे प्रोसीड कर सकते हैं, वहाँ पे चेंज करेंगे हम डायरेक्ट। हम्म।
हम्म, क्योंकि यहाँ पे बहुत, यहाँ पे हमने प्रोसेस को फिर से हटा दिया, वर्कफ्लो को हटा दिया, तो हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे उस पर फोकस कर सकते हैं। आ, आप यहाँ देख सकते हैं कि अगर हम इसे प्रिंट करें, इस फाइल को रन करें डायरेक्टली, तो क्या होगा, हम इमेजिन कर सकते हैं। रीड्स को हमने Nextflow को ये बोला कि ये जो पैरामीटर्स हैं, प्रोजेक्ट डीआईआर है, उसके अंदर एक डेटा फोल्डर होगा और उसके अंदर एक गट वन और टू नाम की फास्ट क्यू फाइल्स हैं। तो Nextflow अपने आप इसे रिजॉल्व करेगा और यहाँ तक जाके उन फाइल्स को रीड करेगा अगर वो वर्कफ्लो के अंदर यूज हो रही है। अब पहले जब हमने ये चीज़ों को एड्रेस करा था, इस डिस्कशन को देखा था, तब ये चीज़ें नहीं थी। अब हम क्या कर रहे हैं, हम एक प्रिटी प्रिंटिंग ऐड कर रहे हैं पैरामीटर्स के लिए और एक चैनल को खुद क्रिएट कर रहे हैं। तो चैनल आप कैसे क्रिएट कर सकते हैं, चैनल एक कीवर्ड है आपका Nextflow स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज में, और उसके साथ आप एक, एक चैनल फैक्ट्री को यूज़ कर सकते हैं, जैसे फ्रॉम फाइल पेयर्स। इसका मतलब यह है फ्रॉम फाइल पेयर्स आपको ये बताएगा कि Nextflow, आप Nextflow को ये बता रहे हो कि इस लोकेशन में आपने एक पैटर्न प्रोवाइड करा है, जैसे वन और टू, इसे आप कहोगे पैटर्न, फाइल पैटर्न प्रोवाइड करा है, और हर बार पेयर निकलना चाहिए, वन एंड टू का पेयर, क्योंकि जब आप जीनोमिक्स analysis की बात करते हैं तो ज़्यादातर आपके जो इनपुट फास्ट क्यू फाइल्स होती हैं वो फॉरवर्ड रीड, रिवर्स रीड में होंगी। लेकिन अगर आपके पास, आप दूसरे डोमेन में काम करते हैं या फिर आप आ, आपकी फाइल्स जो हैं ये पेयर्ड फाइल्स नहीं हैं, तो आप जो है दूसरी चैनल फैक्ट्री यूज़ कर सकते हैं जिसका नाम है फ्रॉम पाथ। ऐसे करके Nextflow में बहुत सारी चैनल फैक्ट्रीज हैं जो हमने रेफरेंस डॉक्यूमेंटेशन में ऐड करी है और आप उसे रेफर कर सकते हैं। लेकिन आइए इसे प्रिंट करके देखते हैं कि अभी क्या वैल्यू प्रिंट होती है, उसके बाद हम इसमें चेंजेस इंट्रोड्यूस करेंगे। स्क्रिप्ट थ्री एन एफ, अब हम इसे रन करते हैं। अब हम यहाँ देख रहे हैं कि हमारे पास ये प्रिटी प्रिंटेड पैरामीटर्स की वैल्यू स्क्रीन पे प्रिंट हुई है ना। अब आप ये देख सकते हैं कि जैसे रीड पेयर्स सी एच, हमने एक चैनल तो बनाया लेकिन हमने उसको कहीं प्रिंट नहीं करा, तो ये ये पार्ट का जो भी काम हुआ इस पार्ट में हमने उसे, हमारे पास विजिबिलिटी नहीं है अभी, लेकिन उससे पहले की सारी विजिबिलिटी है, है ना। अगर हम एक चैनल को व्यू करना चाहें, चैनल के कंटेंट्स को देखना चाहें, तो आप उसे इस तरह से देख सकते हैं। Read pairs C H view operator है, तो एक चैनल पे ऑपरेट करने के लिए आपको एक ऑपरेटर की ज़रूरत चाहिए। सो, हमेशा ये चैनल की, चैनल के ऊपर जो भी आप ऑपरेशंस करेंगे उसके लिए आपको ऑपरेटर्स की ज़रूरत है। तो चैनल ऑपरेटर, और आप इसमें थोड़ा आ, आप इसे कस्टम फॉर्मेटिंग भी दे सकते हैं, जैसे read pairs not Paris pairs C H यहाँ पे आके आप ये कह सकते हैं I T. सो जिस ये जो I T है या इट है, ये इम्प्लिसिट पैरामीटर, इम्प्लिसिट वेरिएबल है इन कर्ली ब्रेसेस के अंदर, है ना। तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं ताकि आप जो भी चैनल का आउट, चैनल का डेटा है उसको व्यू करने के लिए, अगर आप उसे फॉर्मेटेड व्यू करना चाहते हैं तो आप उसे आ, इस तरह का तो आप उसके लिए इस तरह का फॉर्मेट यूज़ कर सकते हैं। नहीं तो अगर आप खाली व्यू करना चाहते हैं नॉर्मल तरीके से या डिफ़ॉल्ट तरीके से, तो आप उसे खाली इट प्रोवाइड करें और Nextflow अपने आप प्रिंट करेगा डिफ़ॉल्ट फॉर्मेट में। देखते हैं अभी क्या वैल्यू है। अब हम यहाँ देख सकते हैं कि Nextflow ने आपको ये शेप दी। Nextflow के एक चैनल के अंदर डेटा की शेप ये है। इसका मतलब डेटा का नेम उसका इंडेक्स है। मैं इसे कॉपी करता हूँ ताकि हम इसे यहाँ पे प्रिंट करके बात कर सकें। ये पहला फास्ट क्यू हो गया, ये दूसरा फास्ट क्यू हो गया, ये। तो ये जो Nextflow ने आपको प्रिंट करके बताया वो है कि एक चैनल की शेप, जो भी चैनल आप फ्रॉम फाइल पेयर से जनरेट करेंगे उसकी शेप ऐसी होगी, जिसका मतलब है पहला जो वैल्यू होगी इस टपल की वो है चैनल का नाम और सैंपल का नाम, उसके बाद सैंपल की लोकेशंस। जो पहला, क्योंकि हमने फ्रॉम फाइल पेयर्स यूज़ करा है तो इसलिए चैनल सैंपल का नाम और फर्स्ट फॉरवर्ड रीड और फिर बैकवर्ड रीड, रिवर्स रीड, तो या फिर दो पहला पेयर का पहला पार्ट या पेयर का दूसरा पार्ट। तो ये आपको Nextflow ने प्रिंट करके बताया। अगर आप इसे थोड़ा फैंसियर या प्रिटी प्रिंट करना चाहते हैं तो आप जो हमने इम्प्लिसिट इट वेरिएबल की बात करी उसे यूज़ कर सकते हैं, और इस बार आपको फॉर्मेट फॉर्मेटेड आउटपुट दिखा। तो आपने ये देखा कि आप आउटपुट को थोड़ा फॉर्मेट ऐसे लॉग डॉट इन्फो के थ्रू कर सकते हैं, प्रिंट एल के थ्रू कर सकते हैं, और चैनल के कंटेंट को फॉर्मेट कर सकते हैं व्यू को यूज़ करके। आ, अगर आप इस वैल्यू को ओवरराइड करना चाहें तो कैसे कर सकते हैं? इस आ, मेरा मतलब है रीड्स की वैल्यू को।
अभी हमने ये देखा कि जब हम ये प्रिंट करते हैं तो रीड्स की वैल्यू होती है गट, गट वन, गट टू। लेकिन अब अगर आपका यूज़र डिसाइड करता है या फिर आप जब अपनी pipeline यूज़ कर रहे हैं तो आप दूसरा पैरामीटर देना चाहते हैं, आप शायद देना चाहेंगे लिवर या लंग, तो हम यूज़ करते हैं दूसरा, हम इसे एज अ, एज अ पैराम, इस पैरामीटर को pipeline इन्वोकेशन के टाइम पे चेंज कर सकते हैं या workflow इन्वोकेशन। मैं जब भी pipeline या workflow बोलूँगा आई यूज़ देम इंटरचेंजेबली। तो रीड्स आपने यहाँ लिखा और उसके बाद आप कह सकते हो डेटा जी कैल कैल और लिवर अंडरस्कोर वन टू और डॉट एफ क्यू। जैसे ही आपने इसे रन करा, इस बार Nextflow असल में ये जो पार्ट है लाइन नंबर 18, लाइन नंबर 18 Nextflow को बोल रहा है कि वो Nextflow इस लोकेशन में जाए और पर्टिकुलर वैल्यू को लेकर प्रिंट करे। अभी हम यहाँ देख सकते हैं कि आ, असल में कभी-कभी ऐसा होता है जब आप गिटपॉड पर टाइप कर रहे हैं तो एक एक्स्ट्रा कैरेक्टर या कम कैरेक्टर आ जाता है। मुझे ये पता है क्योंकि रीड्स का आउटपुट ऐसा नहीं आना चाहिए था, आ, और सॉरी क्योंकि रीड पेयर्स का कोई भी आउटपुट प्रिंट नहीं हुआ, लेकिन प्रिंट होना चाहिए था, तो इसलिए मेरे को पता है कि ये इनपुट की जो लोकेशन है वहाँ पे गड़बड़ी हुई और एक एक्स्ट्रा जी है यहाँ पे आप देख रहे हैं, तो वो मैंने करेक्ट करके फिर से रन करा। इस बार हमें उस रीड की वैल्यू, उस अपडेटेड पैरामीटर के हिसाब से वैल्यू जो प्रिंट हुई वो भी अपडेट हुई। तो इस बार हमारे सैंपल का नाम है लिवर, लिवर वन, लिवर टू। इसके साथ हम सेक्शन 3.3 को कंप्लीट कर चुके हैं और आप इस शायद इस वीडियो को पॉज करना चाहें और एक्सरसाइज को ट्राई करना चाहें। अभी तक आ, हमारी उम्मीद ये है कि आपने फ्रॉम फाइल पेयर्स को एक्सप्लोर करा, आपने चेक इफ एग्जिस्ट को एक्सप्लोर करा और सेट ऑपरेटर को एक्सप्लोर करा। ये सारी चीज़ें Nextflow के रेफरेंस डॉक्यूमेंटेशन में हमने एक्सप्लेन करी हैं, तो हमारी उम्मीद ये है कि आप उसे रेफ़र करेंगे और वहाँ पे आप फॉर एग्जांपल जैसे आप यहाँ देखें तो आपको ये रिजल्ट्स भी मिलेंगे, लेकिन हमारी उम्मीद है कि आप Nextflow की रेफरेंस डॉक्यूमेंटेशन को चेक करें।
इसके साथ हम छोटा सा ब्रेक लेते हैं और मैं वापस आता हूँ तुरंत। चलिए हम इस ट्रेनिंग को कंटिन्यू करते हैं। और जैसे कि मैं आपसे कह रहा था कि Nextflow की जो रेफरेंस डॉक-, रेफरेंस डॉक्यूमेंटेशन है उसके लिंक्स हमने यहाँ सेट करे हैं। तो जैसे ही अगर आप, आ, इनमें से जैसे इस लिंक पे क्लिक करेंगे या इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो ये आपको Nextflow की रेफरेंस डॉक्यूमेंटेशन पे ले जाएगा। आ, इसके अलावा जो भी हमारे पास डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड लिंक्स हैं उन्हें हमने इस लैंडिंग पेज पे रखा है, जो होम पेज है उसी पे रखा है। जैसे आप नीचे आएंगे तो आप यहाँ देख सकते हैं resources, Nextflow documentation, Nextflow Slack, Nextflow home page, nf-core, Seqera labs, training source code on GitHub. तो ये सब कुछ आपको हमारे इस वन स्टॉप सोल्यूशन में जो ट्रेनिंग मटेरियल है उसमें अवेलेबल है। आ, वापस चलते हैं RNA-seq pipeline की जर्नी में और हम जाते हैं क्वांटिफिकेशन स्टेप, जो कि बेसिकली स्क्रिप्ट नंबर 4 है। अब हम वापस अपना एनवायरनमेंट बनाते हैं और स्क्रिप्ट यहाँ क्रिएट करते हैं। स्क्रिप्ट नंबर 4 ओपन करते हैं। हम्म, चलिए, इससे पहले कि हम स्क्रिप्ट के बारे में डिस्कस करना स्टार्ट करें, मैं आपको Nextflow के एग्जीक्यूशन पैरामीटर्स या पैरामीटर्स नहीं, एग्जीक्यूशन फीचर्स के बारे में बता देता हूँ, ताकि आप जब अपने कंप्यूटर में फाइल्स देखें तो आप समझ सकें कि क्या है। तो हमने, आप ये देख रहे हैं कि dot nextflow dot log नाम की आ, के प्रीफिक्स के साथ 10 फाइल्स बन चुकी हैं लगभग। इसका मतलब ये है कि हमने इस डायरेक्टरी में Nextflow को 10 बार रन कर चुके हैं। तो हर बार Nextflow रन होता है तो वो एक लॉग फाइल बना देता है और वो पिछली लॉग फाइल को ओवरराइट नहीं करता, वो उसे रीनेम कर देता है। तो जो लेटेस्ट लॉग फाइल है वो है next dot nextflow dot log की, dot nextflow dot log point one वो है पिछली लॉग फाइल। और अगर आप इसके अलावा जैसे इस लॉग फाइल को खोल के देखें तो आप देखेंगे ये आ, क्या क्या, मैं एक्सप्लोरर को बंद कर देता हूँ ताकि हमारा व्यू बड़ा हो। आप यहाँ देख सकते हैं कि Nextflow कर क्या रहा था एक पर्टिकुलर इंस्टेंट पे। तो इस लॉग फाइल के अंदर आपको क्रिटिकल इन्फॉर्मेशन मिलेगी और असल में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन होती है, तो आप इससे, आपको फ्रीक्वेंटली इससे एक्सेस नहीं करना पड़ेगा। लेकिन जब आप डीबगिंग कर रहे होंगे, ट्रबल शूटिंग कर रहे होंगे, तब आपके लिए लॉग फाइल बड़ा रोल प्ले करेगी। आप Nextflow का लॉगिंग लेवल भी कंप्लीट भी चेंज कर सकते हैं, जैसे इन्फो हो गया, डीबग हो गया, लेकिन अभी के लिए ये थोड़ा एडवांस्ड है, हम बाद में इस बारे में डिस्कस कर सकते हैं। आ, ठीक है, तो अब हम स्क्रिप्ट 4 पे चलते हैं।
और स्क्रिप्ट, इस स्क्रिप्ट में हमारा मेन गोल है कि हम एक नया प्रोसेस ऐड करें। आप अगर स्क्रिप्ट पे कुछ आ, का ओवरव्यू लें तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक प्रोसेस है इंडेक्स, एक प्रोसेस है क्वांटिफिकेशन, अब जो पहले नहीं था, पहले खाली इंडेक्स प्रोसेस था। और अब जो जो वर्कफ्लो का स्कोप है उसके अंदर हमने इंडेक्स के साथ साथ एक क्वांट सी एच चैनल भी बनाया। तो आप ये देख सकते हैं कि अगर आप ऊपर से चेक करें फिर से, ये सारा सेक्शन अभी तक कॉमन है। स्क्रिप्ट टू से लेके स्क्रिप्ट फोर तक हम ये पैटर्न फॉलो कर रहे हैं ताकि लोग जब भी इस pipelines को रन करें, वर्कफ्लो को रन करें, उनके पास एक फॉर्मेटेड पैरामीटर्स की लिस्ट प्रिंट हो उनके सामने। आ, जो प्रोसेस इंडेक्स नाम का प्रोसेस है उसमें हमने कोई चेंज नहीं करा, इनपुट आउटपुट स्क्रिप्ट है और ये ये जो कंटेंट है आ, पहले के बिल्कुल पहले से बिल्कुल सेम है। हमने बस एक प्रोसेस ऐड करा है इस स्क्रिप्ट में। आप जैसे ही स्क्रिप्ट खोलेंगे आपको पहले से प्रोसेस मिलेगा। अब हम उसे पढ़ते हैं, उसे देखते हैं, क्योंकि इसमें कुछ इंटरेस्टिंग फीचर्स इंट्रोड्यूस हुए हैं। जैसे अगेन अगर आप देखें तो इनपुट, आउटपुट और स्क्रिप्ट। स्क्रिप्ट के अंदर टास्क डॉट सी पी यूज, ये ऑप्शनल है। अगर आपको आपका जो भी आप टूल ये रन करना चाहते हैं प्रोसेस के अंदर, अगर वो थ्रेड्स को एक्सेप्ट करता है या सी पी यूज़ को एक्सेप्ट करता है तभी आप इस फीचर को यूज़ कर सकते हैं। आ, और करने का सेंस बनता है। Nextflow के हिसाब से आप कभी भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वो टूल यूज़ नहीं करेगा उतने सी पी यूज़। उसके बाद हम ये देखते हैं कि यहाँ पे ये नई चीज़ है हमारे लिए, रीड्स ज़ीरो और रीड्स वन। तो अगर हम यहाँ देखें इधर इनपुट को स्टडी करते हैं फिर थोड़ा। इनपुट में दो तरह से इनपुट आएंगे और दो डिस्टिंक्ट इनपुट्स की ज़रूरत है इस क्वांटिफिकेशन प्रोसेस को। पहला इनपुट है सैल्मन इंडेक्स का पाथ। आ, अब अगर आप इस पिछले प्रोसेस को देखें इंडेक्स को, उसका आप देख सकते हैं कि आउटपुट का नाम है सैल्मन इंडेक्स और क्वांटिफिकेशन में इनपुट का नाम है सैल्मन इंडेक्स। तो डायरेक्टली हम देख सकते हैं कि इंडेक्स प्रोसेस का आउटपुट क्वांटिफिकेशन प्रोसेस का इनपुट है। तो इसका मतलब इन दोनों प्रोसेस को कनेक्ट करने के लिए एक चैनल को स्टार्ट करना चाहिए इंडेक्स प्रोसेस से और फिनिश होना चाहिए क्वांटिफिकेशन प्रोसेस पे। ठीक, इसके बाद हम देख सकते हैं कि जो लाइन नंबर 38 है वो थोड़ा सा नया है हमारे लिए, आ, नया कॉन्सेप्ट है। अब इस इसमें हम देख रहे हैं कि ये टपल है और पहली जो टपल, टपल का मतलब है, एक टपल शॉर्ट फॉर्म है मल्टीपल की। तो टपल की जो पहली वैल्यू है यहाँ पे वो है सैंपल आईडी, दूसरी वैल्यू है पाथ रीड्स। अब शायद आप रिकॉल कर सकते हैं कि जब हमने स्क्रिप्ट थ्री को देखा था तब हमने टपल टपल को हम पहले से देख चुके हैं स्क्रिप्ट नंबर थ्री में, लेकिन हम उस स्क्रिप्ट को खोल के फिर से एक बार रन करके चेक कर सकते हैं चीज़ें। तो इस स्क्रिप्ट में जब हमने ये प्रोसेस रन करा था, प्रोसेस नहीं, ये स्क्रिप्ट रन करी थी, तो हमने आउटपुट में ये इस तरह से आउटपुट देखा था, जिसका सैंपल का नाम और एक फिर से कलेक्शन जिसमें तो दो रिवर फॉरवर्ड रीड और रिवर्स रीड थे। तो जो स्क्रिप्ट फोर में हम इनपुट यूज़ कर रहे हैं उसकी भी शेप क्वांटिफिकेशन प्रोसेस में ऐसे ही है। इसका मतलब अगर हम स्क्रिप्ट थ्री में जाके उसे कॉपी करें जस्ट फॉर अंडरस्टैंडिंग, है ना, हम अगर इसे यहाँ पे रखें तो आप ये देख सकते हो ये टपल टपल कैसे स्टार्ट हो रहा है, ऐसे ब्रैकेट से। टपल का सैंपल आईडी है कट और पाथ रीड्स। अब आप ये देख सकते हो कि रीड्स यहाँ पे एक वैल्यू है, एक कलेक्शन है जो कि दो वैल्यू से बना है, पहला रीड और दूसरा रीड। तो इस कलेक्शन में आप टपल को इस इस पर्टिकुलर लाइन को ऐसे समझ सकते हैं कि ये टपल है एक सैंपल आईडी का और टपल ऑफ टू रीड्स, है ना। आ, ये हमने कमेंटेड में कमेंटेड रखा हुआ है तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, अभी हम कंटिन्यू करेंगे। लेकिन अब हम लाइन 49 को स्टडी करेंगे जिसमें हम ये देख सकते हैं कि जो रीड्स है, रीड्स का जो कलेक्शन आया इस चैनल के इनपुट में, उसका पहला पार्ट और दूसरा पार्ट या जो फॉरवर्ड रीड है सेक और रिवर्स रीड है, या आप उसे ऐसे भी बोल सकते हैं कि जो पहली फाइल आई और जो दूसरी फाइल आई उस कलेक्शन में, उसे आप स्पेसिफाई कैसे कर सकते हैं। तो ज़ीरो, जैसे कि आप जानते हैं कंप्यूटर लैंग्वेजेस में ज़्यादातर ज़ीरो पहले पोजीशन को कहते हैं, तो ज़ीरो मतलब पहला फाइल और इसमें वन का मतलब हो गया सेकंड फाइल। तो उससे तो रीड्स का जो टपल आया, जो कलेक्शन आया, उसे आपने एक तरह से एक्सपैंड करके या एक्सपैंड करके उसका पहला पहली फाइल स्पेसिफाई करी और दूसरे में क्या करा है, फिर सेम प्रोसेस एक्सपैंड करा आपने रीड्स को और सेकंड फाइल जो है उसकी यूज़ करी। आ, इसके बाद आप क्या करते हैं, आप वर्क फ्लो को लेके चैनल बनाते हैं, लेकिन इस बार आप ये देख सकते हैं कि ये पहले की एक्सरसाइज का आंसर है। तो अब हमने एक फीचर ऐड फीचर इनेबल करा है इस चैनल फैक्ट्री का, कि ये तभी प्रोसेस को आगे बढ़ने देगी, तभी पूरे फ्लो को आगे बढ़ने देगी जब ये फ़ाइल एक्चुअली एग्जिस्ट करती हैं। अगर ये हम डिसेबल कर दें तो Nextflow चेक नहीं करेगा कि ये फ़ाइल एग्जिस्ट करती हैं या नहीं। आ, और दूसरा यहाँ पे हमने दूसरी एक्सरसाइज का आ, का आंसर करा है कि सेट को आप कैसे यूज़ कर सकते हो, लेकिन आप इसे सिंपली ऐसे भी बोल सकते हैं जैसे रीड पेयर्स सी एच और फिर ये सेक्शन। लेकिन ये ये आपके लिए जानना बढ़िया है कि कि कितने तरीके हैं एक चैनल को क्रिएट करने के, ताकि आप अगर दूसरे कोड को पढ़ें Nextflow के तो आप उसे समझ सकें। आ, अब ये प्रोसेस ये प्रोसेस फेमिलियर दिखना चाहिए क्योंकि ये पहले की स्क्रिप्ट्स में भी था। इंडेक्स प्रोसेस में हमने ट्रांसक्रिप्टोम फाइल का जो पैरामीटर है उसे इनपुट करा दिया और जो इंडेक्स का आउटपुट है, इंडेक्स प्रोसेस का आउटपुट चैनल है उसे हमने स्पेसिफिक नाम देके क्वांटिफिकेशन प्रोसेस में इनपुट कराया। लेकिन उसके साथ साथ हमने रीड पेयर्स को भी इस क्वांटिफिकेशन प्रोसेस में इनपुट कराया। अब देखते हैं कि इस प्रोसेस का आउटपुट क्या है। इस प्रोसेस का आउटपुट है एक फोल्डर जिसका नाम होगा सैंपल आईडी। मेरे को कैसे पता चला कि ये फोल्डर है? क्योंकि अगर आप ध्यान दें तो वैल जो है इसे हम कहते हैं इनपुट या आउटपुट क्वालिफायर। तो वैल का मतलब हो गया स्ट्रिंग या नंबर, लेकिन जो पाथ है उसका मतलब होगा फोल्डर या फाइल। तो इस वजह से मुझे पता चला कि इसका आउटपुट जो है एक पाथ है, एक फोल्डर है। तो उस फोल्डर को हमने क्वांटिफिकेशन में एज अ सेकेंड सॉरी उस फोल्डर का जो आउट जो फोल्डर आउटपुट आया क्वांटिफिकेशन प्रोसेस का, उसे हमने क्वांट सी एच चैनल में आगे सेंड कर दिया। आगे उसका कोई कहीं पे नहीं जा रहा वो अभी, वो बस एक इस चैनल में रखा है। लेकिन कल को अगर आप कोई नया प्रोसेस ऐड करना चाहो तो आप उसे एग्जैक्ट उसके इनपुट में क्वांट सी एच को मेंशन कर सकते हैं। तो इसके साथ हम इसकी एक्सरसाइजेस पे आ, आप इसकी एक्सरसाइजेस करने के लिए आ, अगर इस वीडियो को पॉज करके ट्राई करना चाहें तो दिस तो परफेक्ट है। अगर आ, नहीं, अगर आप कंटिन्यू करना चाहते हैं, वैसे मैं एक्सरसाइजेस को हाईली रिकमेंड करता हूँ क्योंकि आप अब हम इन एक्सरसाइजेस में लिंक्स डाल रहे हैं, तो इन लिंक्स के थ्रू आपको Nextflow रेफरेंस डॉक्यूमेंटेशन का आइडिया लगेगा, खाली इस प्रोसेस का नहीं। तो आ, मेरी तरफ से रिकमेंडेड है कि आप इन एक्सरसाइजेस को करें, लेकिन अब हम नेक्स्ट स्क्रिप्ट में जाने के लिए रेडी हैं।
तो अब हमें दो नए प्रोसेसेस ऐड करने होंगे, वो है क्वालिटी कंट्रोल और रिपोर्टिंग का, है ना? क्योंकि जैसे data-science में या कंप्यूटर साइंस में भी कहते हैं गार्बेज इन गार्बेज आउट, तो आपको अपने इनपुट डेटा का क्वालिटी की क्वालिटी को कंट्रोल में रखना है। अब हम देख सकते हैं, जैसे आप स्क्रिप्ट नंबर फाइव पे आए तो स्क्रिप्ट नंबर फाइव में फास्ट क्यूसी प्रोसेस पहले से एडेड है। वो प्रोसेस, ये सारी scripts additive processes additive process follow कर रही हैं, जिसका मतलब है कि पहले वाली जो स्क्रिप्ट है या एक्चुअली बाद वाली जो स्क्रिप्ट है वो पहले वाली स्क्रिप्ट पे बिल्ड करती है। तो बाकी सब सेम है इस स्क्रिप्ट में भी, लेकिन इस बार हमने प्रोसेस नाम का सॉरी फास्ट क्यूसी नाम का प्रोसेस ऐड करा है आ, जिसे आप यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे आप नई चीज़ें देखेंगे, कुछ चीज़ें फेमिलियर देखेंगे, कुछ चीज़ें नहीं देखेंगे। तो फेमिलियर चीज़ों में आता है इनपुट और टपल। फेमिलियर चीज़ों में ये आउटपुट भी आता है और आउटपुट में डायनामिक पैटर्न। तो अब आप ये देख सकते हैं कि अगर इनपुट आपका एक इनपुट स्पेसिफिक नाम का सैंपल है और आपका आउटपुट उस सैंपल के नाम से आप जनरेट करना चाहते हैं, तो आप ये इंटरपोलेशन, स्ट्रिंग इंटरपोलेशन फीचर का यूज़ कर सकते हैं। अब हम तीसरी जो हमने चीज़ देखी हुई है पहले स्क्रिप्ट, उसके बारे में बात करेंगे। स्क्रिप्ट सेक्शन में हमने मेक dir करा, हमने ये एग्जैक्टली यही आउटपुट जनरेट करा इधर, और फिर फास्ट क्यूसी में इस डायरेक्टरी को आउटपुट डायरेक्टरी बताकर जो रीड्स आए हैं उनकी क्वालिटी एस्टिमेट करने के लिए बोल दिया फास्ट क्यूसी को। तो फास्ट क्यूसी प्रोसेस के आउटपुट क्या है? आउटपुट एक फोल्डर है क्योंकि ये पाथ टाइप का क्वांटिफायर है। इसके बाद ठीक है, इतना प्रोसेस जैसे शायद आप रिकॉल रिकॉल कर सकें, ये सेम है पिछली स्क्रिप्ट की तरह है, स्क्रिप्ट नंबर फोर की तरह है, लेकिन इस बार हमने एक नई चीज़ ऐड करी है और इसका इनपुट है रीड पेयर्स सी एच। तो अब मैं आपको एक चीज़ हाईलाइट करना चाहता हूँ कि अगर आप ये देखें, इन दोनों टास्क में इंटरडिपेंडेंसी है, लाइक इंडेक्स और क्वांटिफिकेशन में डिपेंडेंसी है। फास्ट क्यूसी डायरेक्टली रन कर सकता है जैसे ही उसे ये इनपुट मिलता है, लेकिन क्वांटिफिकेशन तब तक रन नहीं कर सकता जब तक उसे इंडेक्स सी एच नहीं मिलता। इंडेक्स सी एच तभी मिलेगा जब इंडेक्स प्रोसेस रन होके अपना आउटपुट चैनल में डाल देगा। तो ऐसे करके आप चीज़ों को देख सकते हैं कि आ, हम एक स्क्रिप्ट को, स्क्रिप्ट के लाइफ साइकिल को कैसे बिल्ड कर रहे हैं, इसकी इसकी लाइफ को हम कैसे बिल्ड कर रहे हैं। तो अगर मैं स्क्रिप्ट नंबर फाइव को एग्जीक्यूट करूं इधर, फाइव और इस बार मैं करता हूँ रिज्यूम। हो सकता है गिटपॉड ने कुछ या मेरे इंटरनेट कनेक्शन ने कुछ प्रॉब्लम करी हो, लेकिन अभी कंफर्म हो जाएगा। हम्म क्योंकि हमने स्क्रिप्ट फोर को एग्जीक्यूट नहीं करा था, इसलिए ये पहली बार सारा एग्जीक्यूट हुआ। और Nextflow आपको एक मैसेज भी जनरली मैसेज वो होता है लॉग फाइल में, तो अभी हम लॉग फाइल को नहीं देखेंगे, लेकिन मैं इसे अब रिज्यूम करूँगा। ऐसा करते हैं कि मैं अपना जो है वर्क डायरेक्टरी को डिलीट कर देता हूँ पूरी तरह, ताकि जो प्रीवियस हिस्ट्री है या सब कुछ है वो सब डिलीट हो जाए। मैं इवन अपना Nextflow लॉग को भी डिलीट कर देता हूँ और जो Nextflow फोल्डर है जिसमें हमारा कैश का डेटाबेस सेव है उसे भी डिलीट कर रहा हूँ। ये अभी की टेस्टिंग के लिए है। आप जब अपना डेवलपमेंट करेंगे Nextflow pipelines का तब ये यूज़फुल हो सकता है, लेकिन अभी के लिए आ, आप ये समझ लीजिए कि मैंने अपना वर्क स्पेस क्लीन अप करा है और कुछ नहीं। आ, तो अब मैं क्या करूँगा, अब मैं स्क्रिप्ट फोर को रन करना चाहता हूँ। अगर मैं स्क्रिप्ट फोर को फोर को रन करूँगा तो आउटपुट आना चाहिए। और डॉकर आपको शायद याद हो, डॉकर हमने इनेबल कर दिया था पहले ही nextflow dot config file में, है ना। तो अब हमें सॉफ्टवेयर्स को खुद इंस्टॉल करने की चिंता नहीं करनी, डॉकर के थ्रू हमने वो रिक्वायरमेंट पूरी कर दी है। अब आप इस स्क्रिप्ट को, स्क्रिप्ट फाइव को मैं रन करना चाहता हूँ, लेकिन रिज्यूम के साथ। सो, अगर आप ये कंपेयर करें स्क्रिप्ट फोर और फाइव में क्या डिफरेंस है, इकलौता डिफरेंस है कि हमने फास्ट क्यूसी प्रोसेस को ऐड करा है स्क्रिप्ट नंबर फाइव में, है ना। लेकिन इनपुट सेम है। तो अग, तो Nextflow को जब हम बोल रहे हैं कि रिज्यूम करो, तो Nextflow ये कम, ये कैलकुलेट करता है कि यार इस स्क्रिप्ट में इनपुट सेम है, दो प्रोसेसेस सेम हैं और दो प्रोसेसेस ये पहले रन कर चुका है उन इनपुट्स के साथ, तो इस बार ये खाली फास्ट क्यूसी को रन करेगा और बाकी सब कैश्ड हो जाएगा। ऐसे करके आप अपनी pipelines को प्रोसेस बाय प्रोसेस डेवलप कर सकते हैं। तो जैसे आप यहाँ देख रहे हैं कि ये कैश्ड है, ये भी कैश्ड है और ये रन हो रहा है अभी। सिमिलरली हमारा नेक्स्ट स्टेप है एक और क्यूसी स्टेप को ऐड करना, जो कि जो कि हम करेंगे मल्टी क्यूसी को यूज़ करके। मल्टी क्यूसी टूल जो है वो बहुत सारे टूल्स का इनपुट टूल्स का आउटपुट लेके उन्हें समराइज करता है। तो ये आपका रिपोर्टिंग सॉफ्टवेयर है, रिपोर्टिंग टूल है। ये आपको एंड में एक H T M sorry H T M L file देता है जिसे आप यूज़ कर सकते हैं आ, अपने रिजल्ट्स को शेयर करने के लिए, अपने रिजल्ट्स को समराइज़ करने के लिए, ताकि आपको चार या पाँच फाइल्स किसी कोलैबोरेट को कोलैबोरेटर को ना भेज के आप खाली उसे एक फाइल भेज सकें। आ, अब ऐसा करते हैं कि हम स्क्रिप्ट नंबर सिक्स की तरफ बढ़ते हैं, जो कि स्क्रिप्ट नंबर फाइव का सुपर सेट है। स्क्रिप्ट नंबर सिक्स, और स्क्रिप्ट नंबर सिक्स में हम ये देख सकते हैं फिर से कि काफ़ी सारे प्रोसेसेस सेम है। मैं ये इंडेक्स प्रोसेस बंद करता हूँ, क्वांटिफिकेशन प्रोसेस बंद करता हूँ और फास्ट क्यूसी को बंद करता हूँ। लेकिन इससे मुझे याद आया, मैं एक चीज़ बताना आपको भूल गया पहले, वो है टैगिंग प्रोसेस। सो जब आप एक प्रोसेस को बहुत सारे सैंपल्स के साथ रन करते हैं तो इसका मतलब है वो जो प्रोसेस का ब्लूप्रिंट है वो हर एक सैंपल के साथ कंबाइन करके हमने टास्क बनाया। तो एक प्रोसेस से अगर आप 10 सैंपल, एक प्रोसेस को 10 सैंपल्स पास कराते हैं तो इसका मतलब है 10 टास्क बने हैं। अब जब आप उसे स्क्रीन पे प्रिंट कराएंगे तो आपको, और आप विजिबिलिटी चाहते हैं कि एग्जैक्टली अगर प्रोसेस कोई रन हो रहा है या टास्क कोई रन हो रहा है तो कौन सा टास्क रन हो रहा है, आप ये देख सकते हैं, आप ये स्पेसिफाई कर सकते हैं टैगिंग के थ्रू। तो यहाँ पे जैसे आप देख रहे हैं fast QC on sample ID, sample ID कहाँ से आ रहा है, वो आ रहा है इनपुट के थ्रू। तो यहाँ से सैंपल आईडी लेके हम उसे टैग में भी यूज़ कर सकते हैं। और जब हम ये रन करते हैं तो आपको स्पेसिफिक चीज़ें ऐसे दिखेंगी, salmon on cut, fast QC on cut. जैसे इंडेक्स प्रोसेस में हमने टैग नहीं यूज़ करा तो इंडेक्स में खाली ब्लैंक प्रिंट होता है और कुछ प्रिंट नहीं होता। तो ये ऑप्शनल चीज़ें हैं जो आप करना चाहें, आ, लेकिन ये आपको ओवरऑल लॉन्ग टर्म में हेल्प करेगी जब आप अपने रिजल्ट्स को कुछ टाइम बाद एक्सेस करते हैं। अब multi QC script number six में मल्टी क्यूसी प्रोसेस नया है। इस प्रोसेस में आप ये देख सकते हैं कि एक नया डायरेक्टिव ऐड हुआ है जिसका नाम है पब्लिश डीआईआर। तो पब्लिश डीआईआर, बाकी सारे जो डायरेक्टिव्स हैं हमने पहले देखे हुए हैं, और स्क्रिप्ट प्रोसेस, स्क्रिप्ट सेक्शन इसका बहुत सिंपल है। इनपुट सेक्शन इसका इंटरेस्टिंग है क्योंकि इसका मतलब है कि जो भी डेटा आता है मल्टी क्यूसी के इनपुट में उसे एक्सेप्ट कर लो, वो या तो फाइल होगा या फोल्डर होगा, उसे एक्सेप्ट कर लो। तो पहले के केसेस में हमने इनपुट शेप डिटरमिन करी थी, स्पेसिफाई करके बताया, क्योंकि वो अलग-अलग टाइप के थे, जैसे वैल हो गया और पाथ हो गया। लेकिन जब हम मल्टी क्यूसी को इस pipeline में यूज़ कर रहे हैं तो हम खाली पाथ टाइप का या फिर फाइल और फोल्डर उसे सेंड करते हैं। तो इसलिए हमने खाली उसे ऑल कैप्चर या कैप्चर ऑल स्ट्रैटेजी से यूज़ करा। अब आप ये देख सकते हैं, आ, हम बात कर रहे थे पब्लिश DIR की। सो पब्लिश DIR का मतलब है, ये एक स्पेशल डायरेक्टिव है Nextflow का, जिसको यूज़ करके आप एक प्रोसेस को ये बता सकते हैं कि जो भी चीज़ इस प्रोसेस में जनरेट हुई उसमें से शायद HTML file या TXT file आप एक स्पेसिफिक डायरेक्टरी में सेंड करना चाहें। तो Nextflow आपको हेल्प करता है कि आप अपने प्रोसेस का डेटा जो है, जो भी जनरेट हुआ उस प्रोसेस से, पहली बात आउटपुट चैनल में डाल सकें, दूसरी बात उसे एक रिजल्ट्स डायरेक्टरी में सेव कर सकें। तो इस प्रोसेस में हम चाहते हैं, पहली बात ये देखते हैं कि पब्लिश DIR जो है उसकी वैल्यू क्या है, params dot out D I R। शायद आपको याद हो कि ये हमारी पहली सेट ऑफ एक्सरसाइजेस में से है। तो params dot D out D I R की वैल्यू हमने रिजल्ट्स दी है। तो इसका मतलब इस pipeline का जो रिजल्ट आएगा वो सेव होगा रिजल्ट्स में, इस नाम के आउट डी I R में। शायद हम चेंज कर सकते हैं, हम इसे बोलें R N A seq N F और R N A seq simple R N A seq results, हम इसे ये नाम दे देते हैं। तो जब मल्टी क्यूसी रन होगा और जो भी चीज़ें आउटपुट हो रही हैं यहाँ से, उससे ये दूसरे चैनल में भी डालेगा अगर हम यूज़ करेंगे आगे, और साथ ही साथ ये उससे जो है एक पब्लिश डायरेक्टरी में जो हमने बताया उसमें कॉपी कर देगा। आप मूव भी कर सकते हैं, लेकिन अभी हम खाली कॉपी यूज़ करेंगे। मूव जनरली आप तब यूज़ कर सकते हैं जब आप डेटा और स्टोरेज को ऑप्टिमाइज़ करना चाहें, लेकिन अभी के लिए क्योंकि ये गिटपॉड का कंप्यूटर है और ये टेम्प्रेरी कंप्यूटर है, तो हमें हमारे लिए ये प्रॉब्लम नहीं है अभी। तो अब आप वर्कफ्लो को देखें अगर, तो ये सारा सेक्शन पिछली स्क्रिप्ट के से, से सिमिलर है, खाली हमने ये चीज़ ऐड करी है multi QC quant C H mix collect. अब ये पहली बार है कि हमने दो ऑपरेटर्स को कंबाइन करा है, लेकिन अब हम अगर देखना चाहें कि ये ऑपरेटर्स कर क्या रहे हैं तो हम ऐसे चेक कर सकते हैं, जैसे हम व्यू का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ऐसे करेंगे व्यू ये पहला हो गया और हम इसे कस्टम फॉर्मेटिंग देंगे तो हम ये लिख सकते हैं इट या, या फिर इट ना भी लिखें तो भी इम्प्लिसिट वेरिएबल को हम यूज़ कर सकते हैं। जैसे क्वांट सी एच और यहाँ पे इट. उसके बाद अगर आप ये देखना चाहें कि क्वांट सी एच और mix fast Q C C H इसका रिजल्ट क्या होगा, आप इस पे इसके साथ आप व्यू कर सकते हैं। स्टेप टू, आप कुछ भी नाम दे सकते हैं, मैं अभी के लिए स्टेप टू दे रहा हूँ और यहाँ पे आप इट को यूज़ कर सकते हैं। तीसरा स्टेप है तीसरा स्टेप है कलेक्ट का। तो अब आप क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पे आए, इसे कॉपी करें और इस बार कलेक्ट व्यू ऑपरेटर को यूज़ करें। आप यहाँ पे देख सकते हैं फाइनल और यहाँ पे मैं इट लिख रहा हूँ। स्टेप टू का शायद बेहतर नाम होगा इंटरमीडिएट फॉर्म ऑफ डेटा और ये फाइनल फॉर्म। आपको शायद याद हो कि जो ऑपरेटर्स हैं वो चैनल के अंदर जो डेटा आ रहा है उसकी शेप पे काम करते हैं, डेटा को चेंज नहीं करते, उसकी शेप चेंज करते हैं, तो उसका फॉर्म चेंज करते हैं। तो हम उसे यहाँ पे एक्सप्लिसिटली ऐसे मेंशन कर रहे हैं। अब इस pipelines को हम रन करके देखते हैं, स्क्रिप्ट फाइव नहीं स्क्रिप्ट सिक्स को, और रिज्यूम लिखे रहने देंगे क्योंकि हम नहीं चाहते कि फिर से इंडेक्स या क्वांटिफिकेशन या फास्ट क्यूसी स्टेप रन हो। हम खाली मल्टी क्यूसी को रन करना चाहते हैं। तो इस बार हम ताकि हम ये देख सकें कि पहली बात आउटपुट पब्लिश कैसा होता है, दूसरा कि इनका क्या पॉइंट्स है, आ, इन इन ऑपरेटर्स का क्या आउटपुट है। Nextflow मुझे बता रहा है कि no such variable fast Q C underscore C H. सही बात, क्योंकि मैंने यहाँ पे लाइन 95 में ये एरर दिया, आ, ये मिस्टेक कमिट करी, इसलिए Nextflow Nextflow ने मुझे वार्निंग या एरर मैसेज दिया। इस बार रन हो रहा है तो आप देख सकते हैं कि इंटरमीडिएट फॉर्म दो बार प्रिंट हुआ, क्वांट सी एच एक बार प्रिंट हुआ, फाइनल फॉर्म एक बार प्रिंट हुआ। इंटरमीडिएट फॉर्म दो बार क्यों प्रिंट हुआ? ये दो बार इसलिए प्रिंट हुआ क्योंकि जब आप ये जब आप एक चैनल का कंटेंट दूसरे चैनल के कंटेंट से मिक्स करेंगे तो ये दो वैल्यूज़ आ रही हैं, सिंगल वैल्यू नहीं आ रही। इन दोनों के कंटेंट, इन दोनों चैनल्स के जो डेटा है वो मर्ज होके एक ही चैनल में आ गया, इसलिए इंटरमीडिएट फॉर्म जो है वो दो बार, और इंटरमी जो व्यू ऑपरेटर है वो दो बार इन्वोक हुआ।
अब अगर आप फाइनल फॉर्म को देखेंगे जो कि एक ही बार इन्वोक हुआ, उसमें आप देख सकते हैं कि फाइनल फॉर्म में हमने मिक्स करा था पहले दो चैनल्स को, उसके बाद हमने कलेक्ट करा। कलेक्ट मतलब कि वो जो दो सेपरेट आउटपुट आए थे उन्हें हमने एक ही टपल में डाल दिया। सॉरी, तो अब आप ये देख सकते हैं कि वर्कस्पेस सॉरी फाइनल फॉर्म का एक टपल है जिसकी दो वैल्यूज़ हैं। ये इसलिए है क्योंकि हमने कलेक्ट करा और जब हमने कलेक्ट कर लिया फाइनल फॉर्म को तब हमने मल्टी क्यूसी में इसे इनपुट बना दिया। तो अगर आप इस कोड को रिफैक्टर करना चाहें या थोड़ा क्लियर करना चाहें अपनी अंडरस्टैंडिंग के लिए, आप ऐसे भी लिख सकते हैं फाइनल फॉर्म, और यहाँ पे ये पूरा लिखने की जगह आप यहाँ लिख सकते हैं फाइनल फॉर्म, और आउटपुट सेम आना चाहिए। अब हम फिर से रन करेंगे रिज्यूम के साथ, देखते हैं कि कितने प्रोसेसेस रिज्यूम होते हैं और कितने फिर से रन होंगे। कोई भी प्रोसेस फिर से रन नहीं हुआ, सारे प्रोसेसेस रिज्यूम हुए हैं। इसका मतलब ये है कि आप चैनल की डेटा शेप या कुछ भी मतलब जो सुपरफिशियल चेंजेस हैं, अगर आप pipeline की कोर फंक्शनैलिटी चेंज नहीं करते तो Nextflow सुपरफिशियल चेंजेस को रिकॉग्नाइज करता है और कैशिंग आपकी इंटैक्ट है। अगर आप फंक्शनैलिटी में चेंज करेंगे तो आपकी कैशिंग ब्रेक हो जाएगी और अगर आप रिज्यूम करेंगे तो उसका कोई इफेक्ट नहीं होगा और ये सारे प्रोसेसेस फिर से रन होंगे। आप ये कैश्ड वन या कैश टू कुछ नहीं देखेंगे अपने उस ओ, उस मोमेंट इस मोमेंट में। इसके साथ हम सेक्शन 3.6 को कंक्लूड करते हैं और 3.7 की तरफ बढ़ते हैं, जो कि फाइनलाइजेशन की तरफ है हमारा। आ, अब जब आपने Nextflow pipeline बना लिया अपनी, अब आप ये देखना चाहते हो कि आपके आ, आ, जैसे ही आपका pipeline कंप्लीट हो सक्सेसफुली या फेलियर हो तो आपके पास एक ईमेल आए। उसके लिए Nextflow ने एक फंक्शनैलिटी इंप्लीमेंट करी है जिसका नाम है वर्कफ्लो ऑन कंप्लीट। तो अगर आप स्क्रिप्ट नंबर सेवन को खोलेंगे आप देख सकते हैं वर्कफ्लो ऑन कंप्लीट का यूसेज कैसे हुआ है। मैं इसे यहाँ से कॉपी करके दूसरी साइड लाता हूँ, हम्म, ताकि हम अपने डॉक्यूमेंटेशन को रेफर कर सकें। और अब आप यहाँ देखेंगे तो सारे प्रोसेसेस सेम हैं, बस एंड में हमने workflow dot on complete add करा है, जिसमें हम ये बोलते हैं लॉग इन्फो, जो कि फॉर्मेटेड आउटपुट आउटपुटिंग का तरीका है। वर्कफ्लो इफ, ये इफ एल्स है, यहाँ पे टर्नरी ऑपरेटर यूज़ करा है हमने। इफ टर्नरी ऑपरेटर का मतलब है ये क्वेश्चन मार्क और उसके बाद कॉलन।
तो डन ओपन द फॉलोइंग और पैराम्स आउट dir का यूज़ करा है स्ट्रिंग इंटरपोलेशन, या फिर अगर फेलियर होता है तो ऊप्स समथिंग वेंट रॉन्ग। ये हमारा यूज़र के लिए फीडबैक है। आ, तो जैसे ही आपका वर्कफ्लो कंप्लीट होगा, अब हम स्क्रिप्ट नंबर सेवन पे जाते हैं और उसे रिज्यूम करेंगे। जैसे ही वर्कफ्लो कंप्लीट होता है, डिपेंडिंग ऑन कि वर्कफ्लो सक्सेसफुली कंप्लीट हुआ या इनसक्सेसफुली कंप्लीट हुआ, Nextflow आपको ये लॉग प्रिंट करके देगा। इस बार कोई भी प्रोसेस फिर से रन नहीं हुआ क्योंकि Nextflow जानता है कि कोई नया डेटा नहीं आया और pipelines का स्ट्रक्चर चेंज नहीं हुआ। हमने बस सुपरफिशियल चेंज करा है जो कि ऐड करा है एक section workflow dot on complete, और उसकी वजह से हमारे पास स्पेशल मैसेज आने लगा। तब आप देख सकते हैं स्पेशल मैसेज के हिसाब से हमारा आउटपुट जो है रिजल्ट्स मल्टी क्यूसी HTML है। अगर आप रिजल्ट्स पे फोल्डर यहाँ पे देखें, आपके डायरेक्टरी में रिजल्ट्स फोल्डर बन गया, उससे उसका उसकी सॉरी रिजल्ट्स नहीं, हमारे हिसाब से हाँ इस बार रिजल्ट्स बनेगा क्योंकि इस स्क्रिप्ट में हमने आउटपुट dir का पैरामीटर चेंज नहीं करा, ये डिफ़ॉल्ट पैरामीटर है। मे बी हम इसे चेंज कर सकते हैं सिंपल RNA-seq results और यहाँ पे पूरा नाम दे सकते हैं मल्टी क्यूसी। फिर देखते हैं कि क्या होगा। पब्लिश डायरेक्टरी भी एक सुपरफिशियल चेंज है, तो इसका मतलब है कि आपकी pipelines का लॉजिक इंटैक्ट है और आपको कोई भी अलग से आपका कोई भी प्रोसेस या कैशिंग ब्रेक नहीं होगी। तो इस वजह से आप यहाँ एक और फोल्डर देखेंगे, जैसे ही गिटपॉड रिफ्रेश करता है, आप यहाँ देख रहे हैं आप मल्टी क्यूसी, और यहाँ पे मल्टी क्यूसी रिपोर्ट है। ये रिपोर्ट रिपोर्ट HTML में लिखी है तो आ, शायद हम पूरा कंटेंट ना देख पाएँ, लेकिन इन चीज़ों के लिए हम बाद में टावर का इस्तेमाल करेंगे। हम आपको दिखाएंगे कि आप टावर का इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं इन रिपोर्ट्स को विजुअलाइज करने के लिए। आ, इसके साथ हम सेक्शन 3.7 को कंप्लीट करते हैं और सेक्शन 3.8 की तरफ बढ़ते हैं, जो कि एक और फंक्शनैलिटी ऐड करने का फंक्शनैलिटी को एक्सपोज करता है, जो कि है ईमेल नोटिफिकेशन। इसका मतलब है कि अगर आप Nextflow pipeline के कंप्लीशन पे कोई ईमेल ट्रिगर करना चाहें, चाहे वो आपके लिए हो, चाहे वो किसी और के लिए हो, कोलैबोरेटर्स के लिए हो आपके, तो आप उसे इनिशिएट कर सकते हैं इस मेल फंक्शनैलिटी को यूज़ करके। ये मेल फंक्शनैलिटी आप कॉपी कर सकते हैं और कस्टमर अपनी फंक्शनैलिटी को कस्टमाइज़ करके, अपने वेरिएबल्स को कस्टमाइज़ करके, इसके लिए आपको शायद अपने आईटी स्टाफ या फिर अगर आपके पास ये नॉलेज है पहले से तो आपको एसएमटीपी वेरिएबल्स को रिप्लेस करना पड़ेगा। उसके बाद आप अपने वर्क फ्लो के कंप्लीशन पे ईमेल रिसीव करेंगे कि कंप्लीट हो गया वर्क फ्लो और सक्सेसफुली या ऑन फेलियर। तो आपके पास एक फीडबैक है, आप अपनी pipelines को बैकग्राउंड में चला के छोड़ सकते हैं इसका मतलब, क्योंकि जैसे ही बैकग्राउंड प्रोसेस मतलब स्क्रीन या टीमक्स ऐसे प्रोसेसेस प्रोसेस मैनेजर्स में चला के जैसे ही आपकी pipeline कंप्लीट होती है तो आपके पास एक ईमेल नोटिफिकेशन आ जाएगी। आ, इसके बाद बस एक हमारा एक मेजर टॉपिक बचा है, मेजर सेक्शन बचा है, वो है कस्टम स्क्रिप्ट्स का। आ, तो हम इसे जल्दी से कवर करते हैं कि कस्टम स्क्रिप्ट्स हमारी आ, आपको शायद याद हो कि जब हम Nextflow इंट्रोडक्शन के प्रेजेंटेशन को देख रहे थे तो एक टैग फाइल थी जिसमें हमने बहुत सारी कस्टम स्क्रिप्ट्स का यूसेज डिस्प्ले करा था, जैसे 55 कस्टम स्क्रिप्ट्स थी उसमें। तो अगर आप कस्टम स्क्रिप्ट बनाना चाहते हैं तो उसे कैसे बना सकते हैं आप इस आ, क्योंकि हमने ट्रेनिंग अभी हम ट्रेनिंग मटेरियल यूज़ कर रहे हैं, आप इसे कॉपी कर सकते हैं और एक बिन फोल्डर बना सकते हैं यहाँ पे। बिन फोल्डर जहाँ पे pipeline रन हो रही है, तो यहाँ क्लिक करा और बिन बिन के अंदर हम्म, जैसे ही लोड होता है मैं इसे क्लोज कर देता हूँ। बिन के अंदर आपको एक फ़ाइल बनानी है जिसका नाम है fastqc.sh। अब हम इस fastqc फाइल को के अंदर ये कंटेंट ऐड करेंगे। इस फाइल को मैं कॉपी करके राइट हैंड साइड पर लाता हूँ और एडिट एक्सप्लोरर को बंद करता हूँ। तो इस फाइल में हम ये कंटेंट ऐड करेंगे और सेव कर देते हैं, क्योंकि अगर आप हमारी स्क्रिप्ट को देखें, स्क्रिप्ट नंबर सेवन, तो स्क्रिप्ट नंबर सेवन में फास्ट क्यूसी को देखें तो ये मल्टी लाइन शेल स्क्रिप्ट है। तो अगर आप इमेजिन करें कि ये जो आपकी स्क्रिप्ट है हो सकता है सौ हंड्रेड लाइंस की हो या टू हंड्रेड दो सौ लाइंस की हो, तो ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा क्योंकि एक प्रोसेस की डेफिनेशन बहुत बड़ी हो जाएगी, जो सही बात नहीं है, जो जो रीडेबल नहीं होगा इतना। तो आप क्या कर सकते हैं, इसको क्योंकि हमने फास्ट क्यूसी स्क्रिप्ट बनाई है, एक शेल स्क्रिप्ट बनाई है जिसका इंटरप्रेटर यहाँ पे है, शेल के मोड, एग्जीक्यूशन मोड सेट करे हैं, उसके बाद फर्स्ट और सेकंड पैरामीटर सेट करा है और जो स्क्रिप्ट का कंटेंट था फास्ट क्यूसी प्रोसेस में उसे यहाँ पे पेस्ट कर दिया। अब आप इस पूरे सेक्शन को रिप्लेस कर सकते हैं और यहाँ बोल सकते हैं fast Q C dot S H और इसे यहाँ सेव कर दीजिए। आपका जो पहला इनपुट है वो आ, आना चाहिए हमारा सैंपल आईडी, ओके। असल में शायद मैं हमारे लिए इजी हो कि अगर हम यहाँ से ऐसे लिखें फास्ट क्यू सी एस एच और सैंपल आईडी, उसके बाद हम यहाँ पे लिख सकते हैं रीड्स। एक बात और मैं क्लैरिफाई करना चाहूँगा कि अगर आपका जो इनपुट है जैसे सैंपल आईडी है, ये एक फंडामेंटल वैल्यू है, ये कोई कलेक्शन वैल्यू या फिर ग्रुप ऑफ वैल्यूज़ नहीं है, तो आप इसे डायरेक्टली ऐसे भी लिख सकते हैं सैंपल आईडी। ये नोटेशन और ये नोटेशन इक्विवेलेंट है, लेकिन जनरल रिकमेंडेशन ये है हमारी कि अगर आप कोई पैटर्न फॉलो कर रहे हैं तो उसी पैटर्न पे स्टिक रहें, ताकि जो आपकी जो लॉन्ग टर्म मेंटेनेंस मेंटेबिलिटी है ऑफ द pipeline की वो इतनी कॉम्प्लिकेटेड नहीं रहेगी। फिर अब आपने ये fast Q C dot S H script seven को अपडेट करा आ, और उसमें अकोमोडेट करा, लेकिन हम एक स्टेप अभी हमारा रहता है जो कि है सी एच मॉड, उसे एग्जीक्यूटिबल बनाना, उसको परमिशन देना। हाँ, यहाँ पे फास्ट क्यू सी, अब वो फाइल एग्जीक्यूटिबल है। अब हम इस प्रोसेस को रन करके देखते हैं स्क्रिप्ट नंबर सेवन को फिर से। इस बार हम देखते हैं कि कौन से प्रोसेस रिज्यूमेबल हैं और कौन से नहीं हैं। अब देखें कैश्ड प्रोसेस है इंडेक्स और क्वांटिफिकेशन। फास्ट क्यूसी फिर से, फिर से रन हो रहा है क्योंकि स्क्रिप्ट का जो कंटेंट था वो चेंज हुआ। इसका मतलब Nextflow के लिए वो सुपरफिशियल चेंज नहीं है, वो एक्चुअली कोर चेंज है और pipeline का लॉजिक चेंज हुआ है। इस वजह से Nextflow ने उसे फिर से पूरा कंप्लीट करने की फिर से रन करा। उसके बाद मल्टी क्यूसी रन हुआ और ये जो एरर मैसेज है ये इसलिए प्रिंट हुआ क्योंकि हमने अपनी डिटेल्स यहाँ ऐड नहीं करी। तो हम क्या करेंगे, इस सेक्शन को अभी के लिए कमेंट आउट कर देते हैं और अब स्क्रिप्ट सेवन को रन करके देखते हैं। तो इस बार हंड्रेड परसेंट प्रोसेसेस जो हैं वो रिज्यूमेबल होने चाहिए। हंड्रेड ज़ीरो न्यू एग्जीक्यूशन होना चाहिए इस बार, जो कि करेक्ट है। ओके सो इसके साथ हम मैट्रिक्स और रिपोर्ट सेक्शन तक आते हैं, जिसका आप यूसेज कर सकते हैं आ, किसी एक्सटर्नल pipelines के साथ या फिर अपने खुद की pipelines के साथ। आ, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि pipelines जैसे nf-core pipelines हैं वो उनके पास वो पहले से ही रिपोर्टिंग फंक्शनैलिटी इंप्लीमेंट करती हैं। लेकिन अगर कोई थर्ड पार्टी pipelines है, जैसे ये हमारी R N A seq pipeline है जो कि कंप्लीट वर्जन है of this toy R N A seq tutorial, आप इसे इस रिपोजिटरी में देख सकते हैं। और अगर आप इसे डायरेक्टली रन करना चाहें Nextflow के थ्रू, अभी तक हमने main dot N F run करा था, लेकिन आप कोई भी pipelines गिटहब पे रन कर सकते हैं। आप फुल यू आर एल दे सकते हैं या फिर खाली गिटहब डॉट कॉम से स्टार्ट कर सकते हैं, वो स, वो वैलिड है। Yes, I want to allow. उसके बाद uh, नहीं, असल में मुझे ये चेंज करना है। यहाँ पे मैं बोलूँगा with Docker with report with trace with शायद मैंने नाम गलत दिया। आ, अगर आप github.com बोलेंगे तो आपको एच टी टी पी एस वगैरह ऐड करना ज़रूरी है, लेकिन आप डायरेक्ट ऐसे भी बता सकते हैं Nextflow को। और आप यहाँ देखेंगे खाली R N A seq N F लिखा है, तो बाय डिफ़ॉल्ट अगर आप कोई यूज़र या ग्रुप स्पेसिफाई नहीं करते Nextflow के लिए, Nextflow अज्यूम करता है Nextflow हाइफन आई ओ, इसलिए आपको इस केस में हमें अलग से पाइप pipelines का पूरा नाम बताने की ज़रूरत नहीं थी। अब pipelines रन हुई, आप देख रहे हैं index, fast Q C, quant, multi multi Q C process और रिजल्ट्स जनरेट हुए। आ, आ, इस pipeline R N A seq pipeline का, R N A seq N F pipeline के रिजल्ट्स जनरेट हुए रिजल्ट्स फोल्डर में। लेकिन शायद एक बेहतर ऑप्शन है R N A seq N F results में जनरेट करने का, और इस बार हम रिज्यूम करेंगे क्योंकि रिज्यूम हमने एक पैरामीटर चेंज करा है तो ये सुपरफिशियल चेंज है, हमारी सारी कैशिंग इंटैक्ट है तो हम इसे रिज्यूम कर सकते हैं। हंड्रेड परसेंट रिजम्पशन हुई। इस बार आ, हमारे जो रिजल्ट्स हैं वो दूसरे फोल्डर में सेव हुए। अब इसके अंदर चल के देखते हैं इस फोल्डर में। इस फोल्डर में हमारे, अगर मैं ट्री कमांड का यूज़ करूँ तो फास्ट क्यूसी रिपोर्ट्स हैं और मल्टी क्यूसी रिपोर्ट्स हैं। इसके साथ अगर हम पीछे जाके आ, असल में बेहतर है कि हम एक्सप्लोरर को खोलें और ये रीलोड होगा। रीलोड होने के बाद हम नई फाइल्स देखेंगे इस एक्सप्लोरर में, जैसे आप यहाँ देख रहे हैं रिपोर्ट जो कि एच है, टाइमलाइन जो कि एच है और टैग जो कि टी एक्स टी फाइल है, जिसे हम इस आ, अभी हम डायरेक्टली देख सकते हैं। तो आप ये देख सकते हैं कि Nextflow आपको रिपोर्टिंग फंक्शनैलिटी देता है और आपके रिजल्ट्स के साथ साथ कुछ एक्स्ट्रा रिपोर्टिंग और फंक्शनल फाइल्स जनरेट कर सकता है। तो अब हम फ्यूचर में बात करेंगे टावर की, तो जो टावर में आप रिपोर्ट्स को देखेंगे वो जो Nextflow लेवल रिपोर्ट्स हैं वो ऑटोमेटिकली नेक्स्ट टावर जनरेट करके देगा आपको, और जो आपके रिजल्ट, जो pipeline के रिजल्ट्स हैं उन्हें आप टावर में डिस्प्ले करा सकते हैं। तो जैसे ही आप एक pipeline का रन खोलेंगे या एग्जीक्यूशन खोलेंगे आपको ये दोनों चीज़ें साथ में दिखेंगी। आ, इसके साथ आ, मुझे लगता है कि हमने ये सेश, ये पूरा सेक्शन कवर कर लिया है। Run a project from GitHub, ये अभी हमने बात करी थी Nextflow R N A seq pipeline के साथ। और अगर आपको और रिसोर्सेज को रेफ़र करना है जो मैं रेकमेंड करता हूँ तो आप Nextflow के ऑफिशियल रेफरेंस डॉक्यूमेंटेशन को देख सकते हैं, Nextflow पैटर्न्स को देख सकते हैं। ये वेबसाइट एक तरह से कलेक्शन है कॉमन यूज़ केसेस के लिए। तो आप जैसे बहुत सारी फाइल्स आप लेना चाहते हैं एक प्रोसेस में तो कलेक्ट ऑल पैटर्न यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत सारे पैटर्न्स जो हैं हमने यहाँ पे ऐड करे हैं। और उसके बाद कुछ वेरिएंट कॉलिंग pipelines जैसे N G S, N F या फिर nf-core कम्युनिटी की pipelines जिनके बारे में हम अगले सेशन में बात करेंगे। तो इसके साथ हमारा आज का सेशन कंप्लीट होता है और मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद कहना चाहता हूँ कि आपने हमारे साथ ये सेशन कंप्लीट करा। आ, कल के कल के लिए हम nf-core का इंट्रोडक्शन देंगे और nf-core की एज ए यूज़र, डेवलपर और मॉड्यूल्स एंड सब workflows के बारे में बात करेंगे। लेकिन मेरी रिक्वेस्ट आपसे ये है कि अगर आप इन वीडियोस को या जो आज के वीडियो है उसे आप रिज्यूम करके या रिवाइंड करके थोड़ा देख सकें और जो एक्सरसाइजेज हैं Nextflow की इस इस वेबसाइट पर अगर आप उन्हें फॉलो अप कर सकें तो ये बहुत ही बेहतरीन होगा। कल हम आ, उन फाउंडेशंस पे बिल्ड करेंगे। तो थैंक यू ज्वाइन करने के लिए। अगर आपके पास क्वेश्चंस हैं तो आप हमारे 23 मार्च 23 March training Hindi channel Hindi उस उस पर आ सकते हैं। 23 March Hindi I think ये नाम है, हिंदी चैनल पर एक्सेस कर सकते हैं और हमसे बात कर सकते हैं। नहीं तो अगर आप इंग्लिश में कंफर्टेबल हैं क्वेश्चन आंसर्स के लिए तो आप इंग्लिश में भी हमसे इंटरेक्ट कर सकते हैं। Thank you so much for watching. हम कल मिलते हैं। बाय।